Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Unrivaled medicine god chapter 531 से 540। मिहिर द्वारा बोला गया प्रत्येक वाक्य रेन जिंगचुन के दिल पर एक भारी मुक्के की तरह लगा। ऐसा उत्कृष्ट कनिष्ठ बिल्कुल वही था जिसके लिए हर परिवार बेहद उत्सुक था। इसके बारे में सोचने पर भी कोई यह जान सकेगा कि मिहिर की भविष्य की उपलब्धियां निश्चित रूप से असाधारण होंगी। लेकिन अब रेन जिंगचुन ने इस वंशज को पूरी तरह से नाराज कर दिया है। बेशक नाराज का मतलब नाराज होता है। यदि यह एक सामान्य व्यक्ति होता तो रेन जिंगचुन उसे सख्ती से अनुशासित करने के लिए वापस पकड़ सकता था, लेकिन समस्या यह थी कि वह मिहिर का कुछ भी नहीं कर सकता था। हम आप अपनी छोटी उम्र में क्या जानते हैं? मैं जो कुछ भी करता हूं वह रेन परिवार के लिए करता हूं। अगर मैं नहीं होता तो रेन परिवार काओ परिवार को कैसे खत्म कर सकता था और वो फांग शहर के सर्वोच्च पद पर मजबूती से कब्जा कर सकता था। रेन जिंगचुन बहुत घमंडी था। भले ही उसके मन में मिहिर के लिए अफसोस हो, लेकिन इस कनिष्ठ मिहिर के सामने उसका सिर झुकाना भी संभव नहीं था। इसके अलावा उसे नहीं लगा कि उसने जो किया वह किसी भी तरह से गलत था। यह सबसे महत्वपूर्ण था। हाँ हाँ हाँ, आप यह बूढ़ा आदमी सचमुच मनोरंजक हैं। क्या खुद को और दूसरों को धोखा देने का यह खेल बहुत मजेदार है? रेन जिंगचुन की बातें सुनकर मिहिर जोर से हंस पड़ा। हंसी में उपहास पूर्णतः प्रकट हो गया। रेन जिंगचुन ने काले चेहरे के साथ कहा, खुद को और दूसरों को धोखा दे रहे हैं। वू फैंग शहर को मेरे द्वारा पहले से ही लोहे की बाल्टी की तरह कसकर प्रबंधित किया गया है। मेरे आदेशों के प्रति एक शब्द भी ना कहने का साहस कौन करता है? लोहे की बाल्टी की तरह है क्या? शायद यह बस इतना ही है, यह केवल अस्थायी है। यदि आपके शब्द वास्तव में इस वू फैंग शहर में कानून हैं, तो उस दिन जब मैंने थाउजेंड क्वेरी वॉल को चुनौती दी थी तो आपको काओ परिवार के पक्ष में नहीं खड़ा होना चाहिए था। काओ परिवार को जड़ से उखाड़ने के लिए जब वे नीचे गिर रहे हों तो तुम्हें उन्हें लात मारनी चाहिए थी। आपने ऐसा करने का साहस नहीं किया क्योंकि काओ परिवार की आधारशिला बहुत गहरी है और इस वू फैंग शहर की प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए अभी भी काओ परिवार की जरूरत है, न कि आपकी, इस शहर के भगवान की। मिहिर ने ठंडी मुस्कान के साथ जारी रखा और कहा, काओ परिवार अस्थायी रूप से गिरावट पर है। उनकी बुनियाद वही है। देरसबेर एक दिन ऐसा आएगा जब वे एक बार फिर उठ खड़े होंगे और आप बस एक नवोदित हैं, बिना किसी आधारशिला के, बिना किसी भविष्य के। आपके चरम काल को पार करने के बाद वो फैंग सिटी एक बार फिर हाथ बदल देगी। दरअसल आपको खुद भी इस बात का एहसास है, है ना? हम डोंगेर की प्रतिभा काओ फैंग से कहीं अधिक है। आपने खुद भी इसे देखा है।
जब तक डोंगेर परिपक्व होगा, काओ परिवार को अभी भी हमारे रेन परिवार द्वारा पैरों तले रौंदा जाएगा। रेन जिंगचुन जिद्दी बने रहे। मेहर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं इस बात से इनकार नहीं करता। लेकिन क्या आपको सचमुच लगता है कि रेन डोंग अकेले ही इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी ले सकता है? आप उसके लिए क्या छोड़ सकते हैं? एक शक्तिशाली परिवार? काओ परिवार वास्तव में रेन डोंग से कमतर है, लेकिन आखिरकार वे सिर्फ़ अर्धकीमिया राजा हैं। अल्केमी किंग में यह स्तर? कीमिया संप्रभु इस स्तर? काओ परिवार हर पाँच साल में इतने सारे कीमिया संप्रभु विशेषज्ञों को आमंत्रित कर सकता है। वो लोग आपके चेहरे की वजह से नहीं आए थे। वे काओ परिवार के लिए आए थे। नींद के मामले में, कनेक्शन के मामले में, प्रतिभा के मामले में, रेन परिवार के पास एक भी ऐसा नहीं है जो काओ परिवार को हरा सके। मिहिर के शब्दों ने रेन जिंगचुन की श्रेष्ठता की भावना को धूल में मिला दिया। रेन जिंगचुन ने अपना मुँह खोला लेकिन पता नहीं कैसे खंडन किया जाए। ऐसा लग रहा था जैसे उसका पूरा व्यक्तित्व सूख गया हो। यह ऐसा था मानो उसका पूरा व्यक्तित्व तुरंत ही बूढ़ा हो गया हो। मिहिर की बातें दिमाग में खटकने लगीं। उसके पास खंडन करने का कोई उपाय ही नहीं था। रेन परिवार की कुछ वर्षों की चमकदमक केवल बाहरी तौर पर थी। रेन जिंगचुन को बहुत पहले ही रेन परिवार के संकट का एहसास हो गया था। इसलिए उन्होंने बाद में बिना किसी प्रयास के रेन होंगलिंग और रेन डोंग को तैयार किया। लेकिन जैसा कि मिहिर ने कहा, रेन परिवार की नींव बहुत उथली थी और इसकी तुलना काओ परिवार से नहीं की जा सकती थी। काओ परिवार की तीसरी पीढ़ी में, वास्तव में, कोई भी ऐसा नहीं था जो रेन डोंग से आगे निकल सके। लेकिन काओ परिवार की दूसरी पीढ़ी रेन परिवार की तुलना में कहीं अधिक मज़बूत थी। काओ परिवार की दूसरी पीढ़ी में कीमिया संप्रभु विशेषज्ञों की संख्या काफ़ी कम थी। किसने यह गारंटी देने का साहस किया कि इन लोगों के बीच भविष्य में शिखर कीमिया संप्रभु का जन्म नहीं होगा? जब तक काओ परिवार में चरम कीमिया संप्रभु प्रकट होता है, सिटी लॉर्ड के रूप में उसकी स्थिति आसन्न खतरे में होगी। और रेन परिवार के पास केवल रेन युजी ही प्रारंभिक श्रेणी का कीमिया किंग था। रेन युजी शहर के प्रबंधन के क्षेत्र में काफ़ी प्रतिभाशाली थे। लेकिन कीमिया पथ पर यह उसके लिए काफ़ी सशक्त था। रेन जिंगचुन ने एक ओर काओ परिवार को खत्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दूसरी ओर वो फार्म शहर के शासन को मज़बूत करने के लिए उसके पास काओ परिवार की प्रतिष्ठा उधार लेने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। इसके बीच कितनी कठिनाइयाँ हुई, ये तो वो ही जानते थे। कौन सोच सकता था कि इतने कम उम्र के युवक ने वास्तव में रेन परिवार के संकट को एक ही नज़र में देख लिया था। यह ठीक इसी वजह से था कि जब रेन जिंगचुन को मिहिर की पहचान पता चली तो वह और भी अधिक निराश हो गया। रेन जिंगचुन की बहुत इच्छा थी कि मिहिर रेन परिवार का सदस्य बन सके, लेकिन उनका व्यक्तित्व ऐसा था। वह कुछ विनम्र शब्द कहने में अपना गौरव कम नहीं करेगा। उनका रवैया अब भी बहुत अड़ियल था। मिहिर ने रेन जिंगचुन की अजीबता को नजरअंदाज कर दिया। वह जू जिहुई के पास गया और अपनी हथेली से सार ऊर्जा जू जिहुई के शरीर में डाल दी। मिहिर अभी केवल टियर चार औषधीय गोलियों को ही परिष्कृत कर सका है।
जू जिहुई पर इसका कोई खास प्रभाव नहीं पड़ सका। लेकिन मिहिर के पास लोगों का इलाज करने के कई तरीके थे। हालाँकि उसका दायरा ऊँचा नहीं था, फिर भी जू जिहुई को उसके घावों को कम करने में मदद करने के लिए सार ऊर्जा का उपयोग करना संभव था। कुछ ही समय में जू जिहुई का रंग थोड़ा गुलाबी हो गया। हालाँकि उसके घाव अभी ठीक नहीं हुए थे, फिर भी उसे कुछ शब्द कहने में कठिनाई हो रही थी। इस दादा और पोते के बीच की बातचीत, हालाँकि जू जिहुई एक भी शब्द बोलने में असमर्थ थी, फिर भी उसने सब कुछ समझ लिया। ईमानदारी से कहें तो उन्हें लगा कि सिटी लॉर्ड हमेशा से बहुत प्रभावशाली थे। लेकिन उन्होंने यह नहीं सोचा था कि सिटी लॉर्ड मैनर का संकट वास्तव में पहले ही ऐसी स्थिति में पहुँच चुका है। यही कारण था कि वह मिहिर की और भी अधिक प्रशंसा करता था। यह लड़का बहुत छोटा था। न केवल उनकी शक्ति और साधन अत्यंत दुर्जेय थे, बल्कि उनकी दृश्य क्षमता भी सामान्य लोगों से कहीं अधिक थी। उनकी भविष्य की उपलब्धियाँ असीमित थीं। धन्यवाद देना। बहुत बहुत धन्यवाद, यंग मास्टर ये। जू जिहुई ने जबरदस्ती खुद को खड़ा होने के लिए प्रेरित किया और मिहिर को प्रणाम करना चाहा। लेकिन मिहिर ने उसे रोका और नाखुश होकर कहा, इस बात को नजरअंदाज करते हुए कि तुम मेरी वजह से घायल हो गए, सिर्फ हमारी दोस्ती के आधार पर क्या धन्यवाद का एक शब्द कहने की जरूरत है? जू जिहुई शून्य हो गया और अपने दिल में बहुत खुश होने से खुद को नहीं रोक सका। मिहिर का स्वर सुनकर उसने उसे जीवन या मृत्यु का पक्का मित्र मान लिया। हालाँकि उसका दायरा मिहिर से बहुत ऊँचा था, इस समय मिहिर द्वारा पहचाने जाने की खुशी से वह अपने दिल में फूला नहीं समा रहा था। मिहिर जैसे अद्वितीय प्रतिभावान व्यक्ति से मित्रता कर पाना, अन्य लोग ईर्ष्यालु होने पर भी ऐसा नहीं कर पाते। जू जिहुई ने मिहिर की ओर जोर से सिर हिलाकर यह व्यक्त किया कि वह समझ गया है। यह दृश्य देखकर रेन जिंगचुन का चेहरा और भी काला हो गया। यह लड़का अपने ही अधीनस्थ के प्रति बहुत विनम्र था, लेकिन खुद मिहिर के पास उसे एक हजार मील दूर रखने का तरीका था। निश्चित रूप से यह जानबूझकर किया गया ताकि वह देख सके। जू जिहुई ने रेन जिंगचुन का चेहरा भी देखा और कड़वाहट से मुस्कुराए बिना नहीं रह सके और उन्होंने कहा, यंग मास्टर ये भाई जिहुई को मेरे साथ विनम्र होने की जरूरत नहीं है। सीधे मेरा नाम पुकारो या छोटा भाई कहो। मिहिर ने उसे टोका। जू जिहुई खाली थी। उन्होंने सिर हिलाया और कहा, तब मैं मेलोड्रामेटिक नहीं होऊँगा। मिहिर, मुझे पता है कि मैं एक बाहरी व्यक्ति हूं, लेकिन क्या आप मुझे कुछ शब्द कहने की अनुमति दे सकते हैं? मिहिर ने धीरे से सिर हिलाया। मतलब साफ तौर पर इसकी इजाजत देना था। जू जिहुई को गुप्त रूप से राहत मिली और उसने यह कहने के लिए अपना मुंह खोला, मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि तुम वास्तव में सिटी लॉर्ड के पोते हो। मैंने कई वर्षों तक सिटी लॉर्ड का अनुसरण किया है। उनकी कृपा मेरे लिए पर्वत के समान भारी है। अगर उसने सच में मुझे मार भी डाला तो भी मुझे कोई शिकायत नहीं होगी। लेकिन आप दादा पोते को इस तरह तक झगड़ते देखकर मुझे बहुत दुख हो रहा है। यहाँ तक बात करते हुए जू जिहुई ने मिहिर पर एक नजर डाली, केवल यह देखकर कि उसकी नजर अप्रसन्न नहीं थी। जू जिहुई ने साहस जुटाया और कहा, आखिरकार आप खून से संबंधित रिश्तेदार हैं। भले ही सिटी लॉर्ड में सभी प्रकार के दोष हों, यह तथ्य कि वह आपके दादा हैं बदला नहीं जा सकता। जब आप सब एक परिवार हैं तो इतना हंगामा मचाने की क्या जरूरत है? चाहे उसने कुछ भी किया हो, उसका मूल इरादा रेन परिवार के लिए था नहीं। लेकिन जब रेन जिंगचुन ने यह सुना तो वह क्रोधित हो गया। जू जिहुई, क्या मुझे तुम्हारी जरूरत है कि तुम दूसरे लोगों के व्यवसाय में अपनी नाक घुसाओ? इस नगर स्वामी के गुण और दोषों का मूल्यांकन आप कैसे कर सकते हैं?
रेन जिंगचुन हमेशा जू जिहुई के बारे में बहुत अच्छा सोचते थे। अन्यथा अभी वह झटका जू जिहुई पहले ही पश्चिमी स्वर्ग में चला गया होता। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह उसे कितना ऊंचा मानता था, जू जिहुई भी सिर्फ उसका एक अधीनस्थ था। एक अधीनस्थ ने कहा कि उसके मालिक के चेहरे पर सभी प्रकार के दोष थे। रेन जिंगचुन के स्वभाव के साथ वह चेहरा कैसे बचा सकता था? मिहिर ने जू जिहुई से मुस्कुराते हुए कहा, देखो, उसे तुम्हारी दयालुता की कोई परवाह नहीं है। लेकिन जू जिहुई ने कोई शर्मिंदा नजर नहीं डाली और अपना सिर हिलाते हुए कहा, सिटी लॉर्ड का स्वभाव मुझे पता है। मेरा यह जीवन सिटी लॉर्ड द्वारा दिया गया था। वह मेरी कृपा स्वीकार करता है या नहीं, यह उसकी समस्या है। लेकिन यह मैं करूं या न करूं यह मेरा है। चूंकि मिहिर आप मेरे बारे में अच्छी राय रखते हैं और मेरे भाई को जिहुई कहते हैं, तो अगर मैं मर भी जाऊं तो भी मैं आपको दादा और पोते को अलग होते और दुश्मन बनते नहीं देखना चाहता। मिहिर ने जू जिहुई पर नजर डाली और अपना सिर हिलाते हुए कहा, भाई जिहुई बहुत वफादार है। भाई जिहुई से दोस्ती कर पाना वास्तव में मिहिर का सौभाग्य है। मिहिर की बातें स्वाभाविक रूप से मनोरंजन के लिए नहीं कही गई थीं। यदि जू जिहुई नहीं होती तो ये हैंग शायद इस समय पहले ही मर चुका होता और वर्तमान स्थिति भी निश्चित रूप से वैसी नहीं होगी जैसी अभी थी। यदि ये हैंग वास्तव में मर गया तो मिहिर निश्चित रूप से उन्मादी स्थिति में चला जाएगा। भले ही रेन जिंगचुन मिहिर के दादा होते, वह निश्चित रूप से उन्हें व्यक्तिगत रूप से भी मार डालते। मिहिर ने ये हैंग के इस पिता को पहचान लिया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि वह रेन जिंगचुन को इस दादा के रूप में पहचानता था। यदि उसने वास्तव में रेन जिंगचुन को मार डाला तो मिहिर पर कोई मनोवैज्ञानिक बोझ नहीं होगा। यदि जू जिहुई के लिए यह व्यक्ति इतना ईमानदार नहीं होता, भले ही वह मिहिर और ये हैंग के रिश्ते को जानता हो, तो वह रेन जिंगचुन के दबाव का सामना करने और सैद्धांतिक कार्रवाई करने में सक्षम नहीं हो सकता है। वो फांग शहर में इन सभी वर्षों में रेन जिंगचुन की प्रतिष्ठा अभी भी बेहद डरावनी थी। फिलहाल यह स्थिति मिहिर को बेहद नागवार गुजरी, लेकिन अभी भी पूरी तरह खत्म होने की हद तक नहीं पहुंची है, खासतौर पर उन परिस्थितियों में जहां उन्होंने पहल की थी। मिहिर धीरे से रेन जिंगचुन के सामने आया और हाथ बढ़ाकर बोला, दे दो। रेन जिंगचुन स्तब्ध था। क्या दो? उपचारात्मक औषधीय गोलियां, मिहिर ने शांत स्वर में कहा। रेन जिंगचुन ने मिहिर की ओर देखा और जू जिहुई पर फिर से नजर डाली। उसकी अभिव्यक्ति लगातार टिमटिमा रही थी। वह जानता था कि यह आखिरी मौका था जो मिहिर उसे दे रहा था। यदि उसने औषधीय गोलियां देने से इनकार कर दिया तो संभवतः मिहिर के साथ उसका रिश्ता हमेशा के लिए खत्म नहीं हो पाएगा। रेन जिंगचुन को एहसास हो गया था कि मिहिर की जिद बिल्कुल भी उससे कम नहीं थी, लेकिन औषधीय गोलियां सौंपना उसके लिए मिहिर को अपना सिर झुकाने के बराबर था। उन्होंने अपने अधीनस्थ को घायल कर दिया, लेकिन उसे ठीक करने के लिए अपनी औषधीय गोलियों का इस्तेमाल किया। यह अपने आप में समर्पण का एक रूप था। फिर भी रेन जिंगचुन एक अत्यंत अत्याचारी व्यक्ति था। वहां केवल अन्य लोग ही थे जो उसके सामने अपना सिर झुकाते थे। उसमें दूसरों के प्रति समर्पित होने की भूमिका कहाँ थी? रेन जिंगचुन की पसंद का इंतजार करते हुए सभी ने अपनी सांसें रोक लीं। इस अनबन के साथ मिहिर और रेन परिवार के पास फिर से एक साथ आने का शायद कोई रास्ता नहीं होगा। जू जिहुई ने किनारे से कुछ नहीं कहा। उसने कुछ समय तक मिहिर से बातचीत भी की थी और कमोबेश मिहिर के व्यक्तित्व को थोड़ा बहुत समझ लिया था। वह असंख्य तलवार संप्रदाय जैसे लेविथान का सामना करने में बेहद दबंग था और उसने सीधे किन होंगताओं के पोते को हिरासत में ले लिया।
अब रेन जिंगचुन का सामना करते हुए मिहिर ऐसा कदम उठाने में सक्षम हो रहा था, जिससे उसे पहले से ही जबरदस्त चेहरा मिल रहा था। जहां तक बात है कि उसने कैसे चुना, यह रेन जिंगचुन पर ही निर्भर करेगा। रेन जिंगचुन को लगा कि उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा है। वह काफी देर तक बिना हिलेडुले वहीं जम गया। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वास्तव में उनका अपना पोता ही उन्हें मात देगा। मिहिर की दबंगई का सामना करते हुए रेन जिंगचुन के दिल में वास्तव में डर था। रेन जिंगचुन मिहिर की क्षमता के बारे में बिल्कुल स्पष्ट थे। एक बार जब रेन परिवार के पास मिहिर था तो असाधारण आशाजनक भविष्य वाला वंशज होना उतना आसान नहीं था। मिहिर का पराक्रम अपने आप में सभी को आश्चर्यचकित करने के लिए पर्याप्त था। मिहिर के प्रति काओ परिवार के डर को अभी शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। मूल रूप से रेन जिंगचुन भी मिहिर से बेहद सावधान थे। लेकिन अगर मिहिर रेन परिवार में शामिल हो गया तो काओ परिवार को डरने की कोई जरूरत नहीं थी। मिहिर के साथ रेन परिवार के पास एक अतिरिक्त लिविंग थाउजेंड क्वेरी वॉल होगी। और तेज, मेरे धैर्य की एक सीमा है, मिहिर ने मुंह बनाते हुए कहा। रेन जिंगचुन ने एक गहरी सांस ली और अपने भंडारण रिंग से एक टियर चार उपचार औषधीय गोली निकाली। उसने उसे मिहिर की हथेली पर जोर से पटक दिया। यह दृश्य देखकर सभी ने राहत की लंबी सांस ली। मिहिर ने हल्के से अपनी हथेली में रखी औषधीय गोली पर नजर डाली और तिरस्कारपूर्वक कहा, एक प्रतिष्ठित शिखर कीमिया सॉवरेन केवल इस प्रकार की बकवास औषधीय गोली को परिष्कृत कर सकती है। इसे भूल जाओ जो मुझसे टियर चार औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने में असमर्थ होने के लिए कहते हैं। भाई जिहुई, आप इनसे निपटें और इन्हें ले लें। जैसे ही उसने यह कहा, मिहिर ने लापरवाही से औषधीय गोली जू जिहुई की ओर फेंक दी। रेन जिंगचुन का चेहरा काला पड़ गया और उसने गुस्से से कहा, बदबूदार लड़के, यह एज्योर फ्लावर जेड ड्यू गोली वू फैंग शहर में उच्चतम ग्रेड की उपचारात्मक औषधीय गोली है। आप वास्तव में कहते हैं कि यह बकवास है? मिहिर ने स्पष्ट रूप से कहा, टियर चार औषधीय गोली को परिष्कृत करने वाली एक उत्कृष्ट शिखर अल्केमी सॉवरेन केवल उच्च ग्रेड के साथ ही सामने आ सकती है। आपके पास उन्हें बाहर निकालने के लिए चेहरा है। रेन जिंगचुन ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा, कौन नहीं जानता कि कैसे डींगे हाँकना चाहिए। यदि आपके पास क्षमताएं हैं तो मेरे देखने के लिए स्वयं को परिष्कृत करें। मिहिर हंसा लेकिन बोला नहीं। लेकिन उनकी अभिव्यक्ति में अवमानना ने रेन जिंगचुन को बहुत उत्तेजित किया। वह अभी भड़का भी नहीं था कि रेन डोंग ने हस्तक्षेप करते हुए कहा, दादाजी, अगर मास्टर वह कीमिया किंग दायरे में घुस गए तो transcendent grade azure flower jade dew pills को परिष्कृत करना कोई मुद्दा नहीं होना चाहिए। बदमाश, आप बाहरी लोगों की मदद क्यों कर रहे हैं? इसके अलावा वह आपका चचेरा भाई है, आप उसे मास्टर क्यों कह रहे हैं? रेन डोंग की बात सुनकर रेन जिंगचुन तुरंत भड़क गया और सीधे चिल्लाया। लेकिन रेन डोंग ने मुस्कुराते हुए कहा, आपने पहले ही कहा था कि वह मेरा चचेरा भाई है। यह बाहरी लोगों की कैसे मदद कर रहा है? आगे हम प्रत्येक अलग अलग तरीके से शामिल हैं। इसका किसी भी चीज पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। चूंकि मैंने चचेरे भाई को अपना गुरु मान लिया है, इस जीवन काल में वह मेरा गुरु होगा। रेन जिंगचुन का चेहरा काला पड़ गया और रेन डोंग को अपनी बाह में लिए हुए उसका शरीर हिल गया। बदबूदार लड़का फिर भी जिद्दी बने हुए हैं।
जब हम लौटेंगे तो देखना कि क्या मैं तुम्हारी ठीक से देखभाल नहीं करता हूँ। इसके अलावा आप यूजी वापस जाओ और दीवार की ओर मुंह करके विचार करो। जैसा कि उन्होंने कहा, रेन जिंगचुन की आकृति हिल गई, फेंग या मंडप के अंदर से गायब हो गई। रेन जिंगचुन के दूर के पीछे के दृश्य को देखकर जू जिहुई ने कृतज्ञतापूर्वक कहा, यंग मास्टर ने सिटी लॉर्ड के लिए चेहरा बचा लिया। जिहुई बेहद आभारी है। जू जिहुई ने महसूस किया कि मिहिर द्वारा पहले औषधीय गोली लेने के बाद उसने जानबूझकर एक आकस्मिक मजाक के रूप में तिरस्कारपूर्ण रूप प्रदर्शित किया। इस तरह हर कोई अत्यधिक अजीब नहीं लगेगा। हालांकि मिहिर ने रेन जिंगचुन को अपना सिर नीचे करने के लिए मजबूर किया, लेकिन आखिरकार वह इस छोटी सी दुनिया के शीर्ष कीमियागरों में से एक था। ये चेहरा तो अभी भी देना बाकी था। मिहिर का चेहरा काला हो गया और उसने अप्रसन्नता से कहा, क्या युवा मास्टर, आप फिर से इस पर क्यों हैं? भविष्य में मुझे केवल मिहिर कहकर बुलाना। यहां मेरे स्थान पर आप एक अधीनस्थ नहीं बल्कि एक मित्र हैं। क्या कहा आपने? मिहिर रेन जिंगचुन का पोता है। इन दो दिनों में यह खबर धीरे धीरे वू फांग शहर में फैल गई कि मिहिर रेन जिंगचुन का पोता था। काओ परिवार स्वाभाविक रूप से पारिवारिक कुलों के पहले बैच में से एक था जिन्हें इस समाचार के बारे में सूचित किया गया था। जब काओ झेंग ने यह खबर सुनी तो उसके चेहरे पर चिंता और घबराहट के भाव थे। निःसंदेह यह खबर उनके लिए अप्रत्याशित थी। मिहिर कितना राक्षसी था, इसका अंदाजा काओ झेंग को पहले से ही था। थाउजेंड क्वेरी वॉल पर उनके प्रदर्शन ने काओ झेंग को अविश्वसनीय रूप से घबरा दिया। मूल रूप से रेन जिंगचुन का एक्सक्लूसिव जेड पवेलियन में मिहिर के साथ झगड़ा होने से काओ झेंग को बेहद खुशी हुई। कौन जानता था कि हालात इतने बदल जाएंगे। रेन परिवार से अचानक खबर आई कि मिहिर वास्तव में रेन जिंगचुन का पोता था। मिहिर का दायरा ऊंचा नहीं था, लेकिन बेहद परेशानी भरा किरदार था। न केवल उनका कीमिया ज्ञान बेहद भयानक था, बल्कि उनके पीछे तीन संप्रदायों और क्यूई हाई का समर्थन भी था। वह बस किसी से भी अडिग था। ऐसा अस्तित्व रेन परिवार का सदस्य बन गया। इसे काओ परिवार के लिए एक विनाशकारी आपदा कहा जा सकता है। काओ परिवार का इस समय सबसे बड़ा आत्मविश्वास और निर्भरता थाउजेंड क्वेरी वॉल थी। फिर भी मिहिर के सामने ये आत्मविश्वास एक भी झटका नहीं झेल सका। यदि मिहिर रेन परिवार का सदस्य नहीं था तो वो फांग सिटी के सामूहिक हित के लिए रेन जिंगचुन के पास काओ परिवार के पक्ष में खड़े होने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। लेकिन अगर मिहिर रेन परिवार का सदस्य बन जाता तो स्थिति पूरी तरह से अलग होती। मिहिर के कीमिया ज्ञान के साथ वह पूरी तरह से आ सकता है और थाउजेंड क्वेरी वॉल के सातवें स्तर को सीधे चुनौती दे सकता है। भले ही चुनौती सफल न हो, जब तक मिहिर का प्रदर्शन पर्याप्त रूप से स्वर्ग विरोधी था, वह रेन परिवार की प्रतिष्ठा को एक और ऊंचाई पर भी पहुंचा सकता था। उस समय रेन परिवार को अब काओ परिवार की प्रतिष्ठा पर भरोसा करने की पूरी तरह से आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि मिहिर एक और हजार क्वेरी वॉल था। रेन जिंगचुन ने लंबे समय से काओ परिवार को एक कांटे के रूप में देखा था। यदि उसके पास मिहिर की तरह जीवंत हजारों क्वेरी वॉल होती तो उसके लिए काओ परिवार को दबाने का मौका छोड़ना असंभव था। हाँ, जानकारी पहले ही पक्की हो चुकी है। उस समय रेन जिंगचुन की सबसे छोटी बेटी बिना किसी पृष्ठभूमि के एक कीमिया मास्टर के साथ दक्षिणी डोमेन में भाग गई और उसने एक नश्वर राज्य में एक लड़के को जन्म दिया। वह लड़का मिहिर है।
बात करने वाला काओ झेंग का सबसे बड़ा बेटा काओ कुन था। वर्तमान में वह पहले से ही प्रारंभिक श्रेणी के कीमिया सॉवरेन विशेषज्ञ थे। रेन डोंग द्वारा काओ फैन को पूरी तरह से दबाए जाने से बिल्कुल अलग काओ कुन काओ परिवार की दूसरी पीढ़ी के बीच एक कुलीन व्यक्ति था, जो पूरे शहर से ऊपर खड़ा था। काओ कुन के अलावा काओ परिवार में अभी भी कई बेटे थे, जो सभी कीमिया किंग विशेषज्ञ थे। रेन युजी की तुलना में यह सचमुच कहीं अधिक मज़बूत था। काओ झेंग के ये कुछ बेटे वे लोग थे जिनसे रेन जिंगचुन सबसे अधिक सावधान था। खासकर काओ कुन। भविष्य में उसके चरम कीमिया सॉवरेन के दायरे में प्रभाव डालने की बहुत संभावना थी। जब तक काओ परिवार ने एक और शिखर कीमिया संप्रभु विशेषज्ञ को जन्म दिया, तब तक काओ परिवार की गिरावट की प्रवृत्ति धीरे धीरे बदल जाएगी। इन कुछ वर्षों में काओ झेंग हमेशा चुपचाप सहता रहा था। यह काओ कुन के उठने की प्रतीक्षा के लिए था। लेकिन मेहर की शक्ल ने उसके मंसूबों पर पूरी तरह पानी फेर दिया। काओ झेंग ने गहरी सांस ली। वह भौहें कसकर अपनी सीट पर वापस बैठ गया। ये खबर भी बेहद चौंकाने वाली थी। वह कुछ हद तक सतर्क हो गया था। कोई अन्य समाचार? काओ कुन की अभिव्यक्ति भी बहुत अच्छी नहीं थी और उन्होंने कहा, सिटी लॉर्ड मैनर से भी कुछ खबरें आईं। बात सिर्फ़ इतनी है कि मुझे नहीं पता कि यह सच है या झूठ। बोलना। ऐसा कहा जाता है कि रेन जिंगचुन एक महत्वपूर्ण मुद्दे की घोषणा करने के लिए दो दिन बाद एक सार्वजनिक नोटिस भेजेंगे। हालाँकि यह अनिश्चित है कि यह क्या है, यह माना जा सकता है कि इसका उस मिहिर से कोई संबंध नहीं हो सकता। काओ झेंग को अविश्वसनीय सिरदर्द महसूस हुआ। मूल रूप से इस वू फैंग शहर में भाग्य की गति धीरे धीरे काओ परिवार की ओर झुक रही थी। फिर भी मिहिर की उपस्थिति ने स्थिति को पूरी तरह से बदल दिया। बहुत देर के बाद काओ झेंग ने अपने बेटे को देखा और पूछा, कितनी ताकत है? क्या आपको ऐसा लगता है कि मिहिर को सच में ऐसा लगा है? मैं बात कर रहा हूँ। हज़ारों क्वेरी वाली दीवार। उस दिन जब मिहिर ने थाउज़ेंड क्वेरी वॉल को चुनौती दी, हालाँकि काओ कुन मौजूद नहीं थे, उन्होंने घटना के बाद भी मिहिर के उत्तरों पर ध्यान से शोध किया और इससे उन्हें वास्तव में अचानक रोशनी देखने का एहसास हुआ। काओ परिवार के वंशज के रूप में सबसे महत्वपूर्ण बात थाउज़ेंड क्वेरी वॉल का अध्ययन करना था। एक कीमिया संप्रभु विशेषज्ञ के रूप में काओ कुन हज़ार क्वेरी वॉल के सातवें स्तर के प्रश्नों के बारे में बहुत स्पष्ट थे। मिहिर के उत्तरों से उसे अपनी हीनता पर आहें भरने का एहसास हुआ। यह जवानी बहुत ताकतवर थी। काओ कुन ने एक पल के लिए सोचा और कड़वाहट से मुस्कुराते हुए अपना सिर हिलाया और कहा, मेरे पास वास्तव में अनुमान लगाने का कोई तरीका नहीं है। हालाँकि मिहिर ने केवल 20 प्रश्नों के उत्तर दिए, इन 20 प्रश्नों में उसने सभी का सीधे उत्तर दिया, वस्तुतः बिना समय सोचे। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि उनके सभी उत्तर आलोचना के लिए कोई जगह नहीं छोड़ते हैं और पूरी तरह से कोई दोष नहीं निकाल सकते हैं। इससे पता चलता है कि ये 20 सवाल उनके लिए बेहद आसान थे। उसकी सीमा कहाँ तक है, संभवतः कोई नहीं जानता। जब तक काओ कुन ने कहना समाप्त नहीं किया, लेकिन काओ झेंग ने उसका मतलब समझ लिया। जब तक मिहिर सवालों को सामने चुनौती देते रहे, वरना कोई नहीं जानता था कि उनकी सीमा कहाँ है।
थाउज़ेंड क्वेरी वॉल के सातवें स्तर को देवता जैसा अस्तित्व कहा जा सकता है। भले ही इन बीस प्रश्नों को केवल सातवें स्तर के पीछे स्थान दिया गया था, इसमें शामिल कठिनाई पहले से ही अंतिम दुनिया के शिखर मानक का प्रतिनिधित्व करती थी। लेकिन यह वह शिखर मानक था जो मिहिर के सामने बच्चों के खेल जैसा था, बिल्कुल बिना किसी परेशानी के। तो मिहिर की सीमाएँ कहाँ थीं, यह भी कोई नहीं जानता था। लेकिन समस्या यह थी कि क्या काओ परिवार ने मिहिर को उनकी हज़ारों क्वेरी वॉल को चुनौती देना जारी रखने की हिम्मत दी। जब किसी पवित्र भूमि का रहस्यमयी पर्दा परत दर परत खुलता गया, तब उसे पवित्र भूमि के रूप में प्रतिष्ठित नहीं किया जा सका। काफ़ी देर के बाद काओ झेंग ने आह भरते हुए कहा, काओ परिवार कई हज़ार वर्षों तक अस्तित्व में रहा है और समृद्धि और गिरावट के कई दौर से गुजरा है, लेकिन हम इन सबसे उबर गए। इन कई दशकों में काओ परिवार को रेन परिवार द्वारा हमेशा दबाया गया था। पापा ने पहले भी कभी हार नहीं मानी। लेकिन अब आ, आप पहले विदा लें। पापा को इस बारे में ठीक से सोचने दीजिए। काओ झेंग का लुक देखकर काओ कुन भी निराश हो गए। इन कुछ वर्षों में उनके श्रमसाध्य प्रयास रेन परिवार को खत्म करने के लिए थे। लेकिन अब समुद्री परिवर्तन क्षेत्र के युवाओं की उपस्थिति के कारण यह साबुन के बुलबुले की तरह गायब हो गया। इससे उसके हृदय में तीव्र अनिच्छा उत्पन्न हो गई। यह बस इतना ही था तो क्या हुआ, भले ही वह और अधिक अनिच्छुक हो। काओ झेंग क्या सोचना चाहता था, काओ कुन स्वाभाविक रूप से जानता था। वह सोचना चाहता था कि काओ परिवार को कैसे जीवित रहने दिया जाए। क्या कई हज़ार वर्षों की वंशावली वाला एक विशाल पारिवारिक कबीला वास्तव में विनाश का सामना कर रहा था? City lord manor, Ren Yuji वर्तमान में रेन होंगलिंग के आवास पर अतिथि थे। रेन युजी ने मुस्कुराते हुए कहा, ऑनगलिंग, आप और जीजाजी इन कुछ वर्षों के बाहर एक आवारा जीवन जी रहे थे। तुम्हें सचमुच काफ़ी कठिनाइयाँ सहनी पड़ी होंगी। अब पिता ने अंततः इस पर विचार किया। हमारा परिवार आखिरकार ठीक से बैठ सकता है और बातचीत कर सकता है। लेकिन रेन हॉन्गलिंग इस बात से नाखुश थीं कि उन्होंने कहा, क्या सोचा समझा, यदि यह मेहर के लिए नहीं होता तो वह इसके बारे में कैसे सोच सकता था? इसके अलावा, मेरे पति और मैंने पहले ही इन कुछ वर्षों में किन राज्य को अपना घर मान लिया है? कहाँ कष्ट सहना पड़ रहा है? रेन यूजी एक अच्छे दो जूते थे। यह सुनकर कि रेन यूजी अभी भी शिकायतों से भरा हुआ था, उसे अजीब लग रहा था। यह हैंग केवल चीज़ों को सुचारू करने के लिए आगे आ सकता था। उन्होंने कहा, होंगलिंग, हालाँकि इस दौरान हमारा परिवार काफ़ी उतार चढ़ाव से गुजरा, लेकिन अभी इसे एक सुखद अंत भी माना जा रहा है। अतीत की बात है, उसे जाने दो। सच में ये हैंग के दिल में नाराज़गी कैसे नहीं हो सकती थी? लेकिन ये हैंग का स्वभाव उदार था और उनकी सहनशीलता उत्कृष्ट थी। वह बहुत पहले ही सब कुछ स्वीकार कर चुका था। ये हैंग के दिल में मिहिर की वर्तमान उपलब्धियाँ असाधारण थीं। रेन होंगलिंग भी रेन परिवार में लौट सकते हैं। उसके हृदय में अब कोई चिंता न रही। अतीत की विभिन्न चीज़ें, उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं था जिससे वह छुटकारा न पा सके। ये हैंग को ऐसा कहते हुए सुनकर रेन होंगलिंग के पास भी कहने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं था। हालाँकि रेन होंगलिंग के दिल में रेन जिंगचुन के प्रति नाराज़गी थी, आखिरकार वह रेन जिंगचुन की बेटी थी। इस मामले को पूरी तरह से हल करने में सक्षम होने के साथ रेन होंगलिंग भी स्वाभाविक रूप से अपने दिल में बहुत खुश थी। दरअसल उस दिन मिहिर की बातों ने पापा को बहुत झकझोर कर रख दिया था। इन दो दिनों में मुझसे बात करते समय उनका रवैया पहले से काफ़ी बेहतर था। जानबूझकर और घुमा फिराकर उसके शब्दों में तुम दोनों के प्रति पश्चाताप था।
बात सिर्फ इतनी है कि घमंड के कारण वह आप लोगों को ढूंढने नहीं आ सका, रेन यूजी ने कहा। ये हैंग ने अपना हाथ लहराया और कहा, पिछली बातें पहले ही खत्म हो चुकी हैं। आखिरकार सिटी लॉर्ड एक वरिष्ठ हैं। हम उसे आकर माफी मांगने कैसे दे सकते हैं? रेन यूजी ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे आश्चर्य है कि जीजाजी की यहां से क्या योजनाएं हैं। ये हैंग ने कहा, मैं पहले ही हॉन्गलिंग के साथ चर्चा कर चुका हूं। कुछ समय बाद हम ग्रैंड एल्डर स्काईमेपल के साथ ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय में वापस लौट आएंगे। वह मिहिर का घर है। यह स्वाभाविक रूप से हमारा घर भी है। रेन यूजी ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, क्या आप लोग अभी भी अपने दिलों में पिता के प्रति नाराजगी पाल रहे हैं? ये हैंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, बड़े भाई किस बारे में बात कर रहे हैं? अब जब मेरी इच्छा पूरी हो गई तो कोई नाराजगी नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि हम मिहिर को समझते हैं। वह निश्चित रूप से इस वू फांग शहर में कोई युवा पितामह नहीं होगा। वह ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय में लौट आएगा। हॉन्गलिंग और मेरी सबसे बड़ी चिंता मिहिर है। हम स्वाभाविक रूप से उसे छोड़ने को तैयार नहीं हैं। रेन यूजी को एक एहसास हुआ। उन्होंने कहा, दरअसल आज मैं आप लोगों को ढूंढने आ रहा हूं, यही पापा का इरादा था। उसके पास एक विचार है और वह आपकी राय लेना चाहता है। ये हैंग और रेन होंगलिंग ने एक दूसरे पर नजरें डाली और थोड़ा आश्चर्यचकित हुए। रेन यूजी वास्तव में काम करते समय उन दोनों की राय मांगते थे। इससे उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ। बड़े भाई कृपया कहें, ये हैंग ने कहा। दरअसल पिताजी को लगा कि इन कुछ सालों में उन पर आप लोगों का बहुत ज्यादा एहसान है और वह आपके लिए एक शादी का आयोजन करना चाहते हैं। नियत समय पर वह पूरे वू फैंग शहर के सामने घोषणा करेगा और उस घटना के लिए आप लोगों से माफी मांगेगा। बात सिर्फ इतनी है कि उसे आपसे पूछने में शर्म आ रही थी, इसलिए उन्होंने मुझे आपकी राय लेने के लिए भेजा, रेन यूजी ने कहा। ये हैन ने जब यह सुना तो वह स्तब्ध होने से खुद को नहीं रोक सका। उन्हें यह विश्वास करने की बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि रेन जिंगचुन वास्तव में ऐसा कुछ करेगा। उस समय उन्होंने कई बार रेन जिंगचुन के उच्च हाथ वाले व्यक्तित्व का अनुभव किया था। इस बार वू फैंग शहर में आकर रेन जिंगचुन का व्यवहार बद से बदतर होता चला गया। यह सोचने के लिए कि दो दिन पहले की घटना का अनुभव करने के बाद रेन जिंगचुन वास्तव में इतने बड़े परिवर्तन से गुजरेंगे। ये हैंग जानता था कि ये सभी बदलाव थे जो मिहिर ने उसके लिए लाए थे। किसी को यह स्वीकार करना पड़ा कि रेन जिंगचुन के इस सुझाव ने अभी भी उसके दिल को उत्साह से धड़कने पर मजबूर कर दिया। वह रेन होंगलिंग को लाया और उस समय बहुत दूर दक्षिणी डोमेन की यात्रा की। लेकिन रेन होंगलिंग ने रास्ते में मिहिर को जन्म दिया। फिर बाद में वे किन राज्य में बस गए। उन्होंने और रेन होंगलिंग ने वास्तव में पहले कभी अपने बीच एक प्रस्तुतिकरण समारोह आयोजित नहीं किया था। हालांकि रेन होंगलिंग ने अपनी मर्जी से उसका अनुसरण किया, फिर भी उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वह उसके दिल में उसका ऋणी है। कई वर्षों के समय अंतराल के साथ यदि वह एक भव्य और शानदार समारोह आयोजित कर सका तो इसे रेन होंगलिंग के लिए मुआवजा भी माना जा सकता है, है ना? खासतौर पर इस बार यह रेन जिंगचुन के आशीर्वाद से आयोजित होने जा रहा था। महत्व स्वाभाविक रूप से असाधारण था। रेन जिंगचुन को पूरे शहर को सूचित करने के अलावा इस तरह की बात किसी के चेहरे के लिए कुछ ज्यादा ही हानिकारक थी। इस बिंदु ने ये हैंग को झिझकने पर मजबूर कर दिया। ये हैंग ने रेन होंगलिंग को बहुत प्यार से देखा। रेन होंगलिंग ने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा, निर्णय लेना पति पर निर्भर है।
उन दोनों ने विनम्र परिस्थितियों में एक दूसरे की मदद की थी और वे लंबे समय से जानते थे कि दूसरा क्या सोच रहा है। बस एक नज़र और रेन होंगलिंग को पता चल गया कि ये हैंग किस बारे में चिंतित है। ये हैंग ने अंदर से आभारी महसूस किया और कहा, होंगलिंग, ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय में लौटने के बाद मैं ग्रैंड एल्डर स्काई मेपल को कार्यभार संभालने और मेकअप समारोह आयोजित करने के लिए आमंत्रित करूँगा। लेकिन रेन यूजी की अभिव्यक्ति बदल गई और उन्होंने कहा, आप पिता की माफ़ी स्वीकार करने के बजाय ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय में वापस जाना पसंद करेंगे। क्या यह बहुत ज़्यादा करना नहीं है? ये हैंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, बड़े भाई, आप गलत हैं। सिटी लॉर्ड एक शहर का शासक है। उनकी स्थिति तीन संप्रदायों के पुराने पूर्वजों के बराबर है। हम उसे ऐसा कैसे करने दे सकते हैं? अंकल, आप जाकर उस बूढ़े को बता दीजिए। इस मामले में मैं पिताजी की ओर से सहमत होऊँगा। तभी दरवाजे के बाहर से मिहिर की आवाज़ आई। मिहिर धीरे धीरे कमरे में चला गया और ये हैंग के सामने आया और कहा, यह वही है जो उस बूढ़े व्यक्ति का आपका ऋणी है और यही वह है जिसके आप हकदार हैं। हे हे, ऐसा लगता है कि वह बूढ़ा आदमी मूर्ख नहीं है। वह मुझे बांधने के लिए तुम लोगों का उपयोग करना जानता है। लेकिन मुझे यह स्वीकार करना होगा कि उसका यह काम करना मेरी इच्छा के बिल्कुल अनुरूप है। मिहिर ने जो कहा उससे ये हैंग स्तब्ध रह गया। बात करते समय यह लड़का अपने बड़ों से बहुत अभद्र व्यवहार करता था। लेकिन मिहिर अब पहले वाला मिहिर नहीं रहा। वह पहले से ही एक महान व्यक्ति थे जो एक क्षेत्र की कमान संभाल सकते थे। हालाँकि वह चेहरा अभी भी कुछ हद तक बचकाना और कोमल था, वह पहले ही एक विशाल वृक्ष बन चुका था। मिहिर के प्रति ये हैंग ने लंबे समय तक छोटे बच्चों के इलाज की मानसिकता का इस्तेमाल नहीं किया था। हालाँकि उन्हें लगा कि मिहिर का रवैया अनुचित था, फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। मिहिर, यह बहुत अच्छा नहीं है है ना? आखिरकार वह आपके दादा हैं, ये हैंग ने परामर्शात्मक स्वर में कहा और कहा। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, हे हे, मैंने स्वीकार नहीं किया कि वह मेरे दादा हैं। रेन परिवार का मुझसे कोई लेना देना नहीं है। मेरे लिए आप और माँ सबसे महत्वपूर्ण लोग हैं। उस बूढ़े आदमी ने तुम लोगों को नुकसान पहुँचाया और यहाँ तक कि तुम्हें मार ही डाला। हालाँकि मैंने इस पर मोलभाव नहीं किया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उसे थोड़ी सी भी कीमत चुकाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा, क्या आपको लगता है कि पूरे शहर को सूचित करना उसके लिए बहुत हानिकारक है? यह हैंग चकित हो गया और उसने कहा, क्या ऐसा नहीं है? मिहिर ने अपना सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, मार्शल आर्टिस्ट की दुनिया हमेशा ताकत के इस्तेमाल की बात करती रही है। हालाँकि कीमियागर मार्शल आर्टिस्ट से थोड़े अलग होते हैं, वे बात करने के लिए ताकत का इस्तेमाल करते हैं। उस बूढ़े आदमी की ताकत काफ़ी ज़बरदस्त है। इससे भी घृणित घोटाले होने पर भी उसे क्या हानि है? लेकिन उसके लिए पूरे शहर में घोषणा करना और आपको अपने दामाद के रूप में स्वीकार करना मुझे अपने नाना के रूप में स्वीकार करने के बराबर है। इससे उसकी स्थिति सिटी लॉर्ड और भी अधिक सुरक्षित हो जाएगी। यह कोई मेहर अपना बिगुल नहीं बजा रहा था, बल्कि यह एक सच्चाई थी। मेहर की कीमिया शक्ति भविष्य के रेन परिवार के लिए समुद्र स्थिर करने वाली दिव्य सुई थी। तो क्या हुआ अगर दूसरी पीढ़ी में गिरावट की प्रवृत्ति हो? तो क्या हुआ यदि काओ परिवार की नींद गहरी थी? ये सभी चीज़ें मेहर के सामने एक भी झटका झेलने में बहुत कमज़ोर थीं। ये हैंग कोई मूर्ख व्यक्ति नहीं था। मेहर की यह बात सुनकर वह तुरंत समझ गया कि क्या हो रहा है।
लेकिन रेन जिंगचुन के प्रति उनके मन में कोई नाराजगी नहीं थी। ऐसा करने के लिए रेन जिंगचुन के लिए भुगतान की गई कीमत भी काफी बड़ी थी। एक ऐसा चरित्र जो रेन जिंगचुन की तरह दुनिया के कीमिया पथ के शिखर पर खड़ा था, जिससे वह खुले तौर पर अपनी गलती स्वीकार करने के लिए आगे आया, उसे गंभीरता से अत्यधिक साहस की आवश्यकता थी। रेन जिंगचुन के चरित्र वाले व्यक्ति की तो बात ही छोड़ दें, ऐसा कुछ करने की इच्छा के लिए और भी अधिक साहस की आवश्यकता थी। रेन जिंगचुन के लिए इस हद तक ऐसा करने में सक्षम होने के लिए यह कहा जा सकता है कि वह ईमानदारी से पश्चाताप कर रहा था। यह भी कहा जा सकता है कि वह वास्तव में रेन परिवार के भविष्य के बारे में विचार कर रहे थे। एक बार जब ये हैंग को इसका पता चल गया तो वह अब विवादित नहीं रहा। उसने सिर हिलाया और कहा, फिर ठीक है, आप इस मामले में फोन करें। ओह ठीक है, क्या आप बंद एकांत में नहीं थे? आप इतनी जल्दी एकांतवास से बाहर क्यों निकल गए? मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, आप यहाँ एक भव्य विवाह समारोह आयोजित करने जा रहे हैं। मैं आपका पुत्र होने के नाते एक भव्य उपहार कैसे नहीं दे सकता? जैसा कि उन्होंने कहा, मिहिर ने दो छोटी औषधीय बोतलें निकाली और ये हैंग के हाथ में रख दी। मिहिर ने छोटी बोतलों में से एक की ओर इशारा करते हुए कहा, पिताजी पहले से ही क्रिस्टल फॉर्मेशन दायरे के चरम पर हैं। यह समुद्र विस्तारक गोली आपको एक सार ऊर्जा समुद्र को खोलने और समुद्र परिवर्तन क्षेत्र में आगे बढ़ने में मदद कर सकती है। ये हैंग को यह सुनकर बहुत खुशी हुई। वह जानता था कि मिहिर के पास एक रहस्यमय गुरु है जो उसे पढ़ाता है और उसके दिमाग में अनगिनत गोलियों के फार्मूले हैं। उसने इस समुद्र विस्तारक गोली के बारे में पहले कभी नहीं सुना था, लेकिन चूंकि मिहिर ने उसे देने के लिए उसे निकाला तो संभवतः यह कोई सामान्य औषधीय गोली नहीं थी। Spirit bristle nine yang divine art और थाउजेंड ऑगमेंटिंग सोल इंकमेंटेशन में साधना करने के बाद से ये हैंग की साधना बड़ी प्रगति के साथ आगे बढ़ी। इस छोटे से वर्ष में वह पहले से ही क्रिस्टल फॉर्मेशन दायरे के शिखर पर पहुंच गया। कोर को तोड़ना और समुद्र का निर्माण करना मार्शल कलाकारों के लिए एक महत्वपूर्ण कदम था। यह सी एक्सपेंडिंग पिल स्वाभाविक रूप से ये हैंग के लिए सबसे उपयुक्त थी। फिर दूसरी बोतल, ये हैंग ने उत्सुकता से पूछा। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, दूसरी बोतल के अंदर जो औषधीय गोली है उसे रेस्प्लेंडेंट जेड पिल कहा जाता है। यह औषधीय गोली सीधे मार्शल आर्टिस्ट के डेंटियन पर कार्य कर सकती है और डेंटियन की क्षति की मरम्मत कर सकती है। इस औषधीय गोली को परिष्कृत करने में काफी परेशानी होती है, इसलिए इसमें कुछ समय की देरी हुई। रेन होंगलिंग थोड़ा चकित हो गया और उसने ये हैंग के हाथों में औषधीय गोली को अविश्वास से देखा। ये हैंग ने भी गहरी सांस ली और मिहिर की ओर देखते हुए कहा, तुम्हारा मतलब है कि यह औषधीय गोली आपकी मां के डेंटियन को ठीक कर सकती है और उसे नए सिरे से सार ऊर्जा एकत्र करने दे सकती है। मिहिर ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया और कहा, यह सही है। अतीत में मैंने इसे नजरअंदाज कर दिया था और कभी नहीं सोचा था कि मां वास्तव में एक मार्शल आर्टिस्ट भी थीं। चूंकि अब मुझे इसके बारे में पहले से ही पता है, इसलिए स्वाभाविक रूप से मुझे इसका समाधान करने के तरीकों के बारे में सोचना होगा। पुनर्जन्म के बाद मिहिर ने व्यावहारिक रूप से अपना सारा समय व्यस्त रहने में बिताया और रेन होंगलिंग की डेंटियन क्षति पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। यह देखकर कि उसके शरीर में सार ऊर्जा के उतार चढ़ाव का जरा भी निशान नहीं था, उसने सोचा कि वह सिर्फ एक सामान्य व्यक्ति थी।
इसलिए जब उसने सुना कि रेन होंगलिंग ने उसे बचाने के परिणामस्वरूप अपनी मूल ऊर्जा पूरी तरह से खो दी है, तो द्रवित होने के अलावा मिहिर उसे और भी अधिक ठीक होने में मदद करने के तरीकों के बारे में सोचना चाहता था। हालांकि रेन होंगलिंग ने जिसे बचाया था वह सिर्फ उसका पूर्ववर्ती पिछला मिहिर था, वर्तमान मिहिर के लिए यह कोई अलग नहीं था। साथ ही रेन यूजी के चेहरे पर भी सदमा लिखा हुआ था। डेंटियन वह जगह थी जहां मार्शल कलाकारों की नींव पड़ी थी, लेकिन यह सबसे संवेदनशील और नाजुक जगह भी थी। एक बार जब डेंटियन क्षतिग्रस्त हो गया तो इसे मार्शल कलाकारों के लिए एक विनाशकारी झटका कहा जा सकता है, जब तक कि कोई स्वर्ग विरोधी आकस्मिक मुठभेड़ न हो, अन्यथा यह मूल रूप से इसी जीवनकाल में बर्बाद हो जाता। डेंटियन को बहाल करने वाली गोली के फार्मूले बेहद दुर्लभ थे। इसके अलावा शोधन की कठिनाई बहुत अधिक थी। अंतिम दुनिया में डेंटियन को बहाल करने वाली गोली के फार्मूले बस मौजूद नहीं थे। अन्यथा रेन जिंगचुन की खेती के साथ वह निश्चित रूप से इसे रेन होंगलिंग के लिए लंबे समय तक परिष्कृत कर चुका होता। मेहर के स्तर पर इस रेस्प्लेंडेंट जेड पिल को परिष्कृत करने में भी इतना लंबा समय लगा। यह देखा जा सकता है कि इस प्रकार की औषधीय गोलियों को परिष्कृत करना कितना कठिन था। साधारण कीमियागर भले ही उनके पास गोली का फार्मूला हो, वे भी इसे परिष्कृत करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। इसलिए रेन यूजी के दिल में आश्चर्य की कल्पना की जा सकती है। रेन होंगलिंग का पूरा शरीर उत्तेजना से कांपने लगा। उसने ये हैंग की ओर आंसुओं से भरी आंखों से देखा और कहा, पति, यह सोचने के लिए कि मैं वास्तव में एक दिन फिर से कीमियागर बन सकती हूँ। ये हैंग जोर से हंसे और बोले, होंगलिंग, तुमने एक अच्छे बेटे को जन्म दिया है। हाँ हाँ हाँ। हालांकि रेन होंगलिंग ने अपने पति की सहायता की और एक दशक से अधिक समय तक अपने बेटे को एक नश्वर की पहचान के साथ पाला, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि उसे कीमिया कौशल के प्रति कोई लगाव नहीं था। कोई केवल यही कह सकता है कि रेन होंगलिंग के लिए ये हैंग और मिहिर का महत्व कीमिया कौशल के प्रति उसके लगाव से कहीं अधिक था। यही वजह थी कि वह इतने सालों तक अपने सपनों को इतनी शांति से दबा सकी, लेकिन इसे केवल दबा दिया गया। उस समय रेन होंगलिंग केवल कीमिया कौशल के कारण ये हैंग के साथ मिल पाए थे। कीमिया कौशल के प्रति उनकी भावनाएं स्वाभाविक रूप से कहने की जरूरत नहीं थीं। अब वह वास्तव में एक बार फिर से कीमियागर बन सकती है। रेन होंगलिंग के दिल में हलचल की कल्पना की जा सकती है। हालांकि इसमें एक दशक से अधिक समय की देरी हुई, लेकिन मार्शल कलाकारों के लिए रेन होंगलिंग की उम्र बहुत अधिक नहीं मानी गई। उसे अब भी कीमिया पथ के शिखर पर चढ़ने की आशा थी। रेन यूजी ने आह भरी और कहा, यह आप लोग ही हैं जिन्होंने मिलकर एक अच्छे बेटे को जन्म दिया है। चार घंटे बाद रेन जिंगचुन के अध्ययन कक्ष में। क्या आपने कहा कि मिहिर ने डेंटियन को बहाल करने वाली औषधीय गोली को परिष्कृत किया? होंगलिंग ने अब न केवल सार ऊर्जा पुनः प्राप्त कर ली, बल्कि वह अल्केमी ग्रैंडमास्टर तक भी पहुंच गई। यह खबर सुनते ही रेन जिंगचुन लगभग उछल पड़े। रेन यूजी ने सिर हिलाया और कहा, हाँ, मैंने इसे अपनी आंखों से देखा। होंगलिंग ने रेस्प्लेंडेंट जेड पिल का सेवन किया जिसे मिहिर ने परिष्कृत किया और बंद एकांतवास शुरू किया। जब वह दोबारा बाहर आई तो वह पहले से ही कीमिया ग्रैंडमास्टर दायरे में थी। ओ, रेन जिंगचुन ने गहरी सांस ली। वह इस खबर को पचा रहा था। ओह ठीक है, होंगलिंग के एकांतवास से बाहर निकलने के बाद जीजाजी भी एकांतवास में चले गए थे। मिहिर ने उसके लिए एक प्रकार की औषधीय गोली को परिष्कृत किया जिसे सी एक्सपैंडिंग पिल कहा जाता है।
ऐसा कहा जाता है कि यह उसे समुद्री परिवर्तन की सफलता में मदद करने और एक अर्धकीमिया राजा बनने में मदद करने में सक्षम है। रेन यूजी ने फिर कहा। रेन जिंगचुन ने रेन यूजी की ओर देखा और गंभीरता से नहीं जानते थे कि उन्हें क्या कहना चाहिए। उनके इस पोते की दुर्जयता अभी भी उनकी अपेक्षाओं से कहीं अधिक थी। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि ओल्ड हाई ने मेहर को इतना महत्वपूर्ण रूप से देखा। ऐसा लगता है कि मेहर को कोई स्वर्ग विरोधी भाग्यशाली मौका मिला है और वह पहले ही इस छोटी सी दुनिया से कहीं आगे निकल चुका है। रेन जिंगचुन की ताकत और स्थिति के साथ वह स्वाभाविक रूप से समझ सकता था कि मेहर की प्रतिभा किस स्तर पर है। कम से कम इस अंतहीन दुनिया के मानक ऐसे सनकी को तैयार करने में असमर्थ थे। इस तरह तो मेहर का भाग्यशाली मौका केवल विरासत में ही मिल सकता है। दिव्य क्षेत्र। इसे फिर से मेहर के आसपास की उस असाधारण शक्तिशाली महिला से जोड़ते हुए ऐसा लग रहा था कि विभिन्न सुराग अस्पष्ट रूप से दैवीय क्षेत्र की ओर इशारा कर रहे हैं। निचले स्तर के मार्शल कलाकारों के लिए दिव्य क्षेत्र एक अत्यंत रहस्यमय दुनिया थी। वह स्थान शक्ति और असीमित संभावनाओं का प्रतिनिधित्व करता था। लंबे समय के बाद ही रेन जिंगचुन ने एक गहरी सांस ली और कहा, मैंने वास्तव में नहीं सोचा था कि ये हैंग और होंगलिंग ने वास्तव में इतने अद्भुत बेटे को जन्म दिया है। वह, क्या वे उनके लिए मेकअप विवाह समारोह आयोजित करने की बात पर सहमत हैं? रेन यूजी ने मेहर के शब्दों को बिल्कुल वैसा ही सुनाया, जिससे रेन जिंगचुन को समझ में नहीं आया कि वह रोए या हंसे। यह लड़का सचमुच तेज है। ऐसा लगता है कि यह वास्तव में कोई संयोग नहीं था कि उसे आज की उपलब्धियां मिल सकीं। इसे भूल जाओ, इसे भूल जाओ। जब तक यह इस लड़के को संतुष्ट कर सकता है, मैं इस बूढ़े चेहरे को बाहर फेंक दूंगा। यूजी, आप कल एक घोषणा घोषित करें। कहो कि मैं रेन जिंगचुन को मेरी लंबे समय से खोई हुई बेटी मिल गई है और मैं उसके लिए एक मेकअप शादी आयोजित करना चाहता हूँ। पूरा शहर एक साथ जश्न मनाएगा। अगले दो दिन यह मामला पूरे शहर में सबसे गर्म विषय बन गया। विशेष रूप से प्रमुख गुटों के बीच उन्होंने इस मामले पर अत्यधिक ध्यान दिया। अल्केमिस्ट एसोसिएशन में डैन चेंजी ने वू जुआन को देखा और कहा, मुझे वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि मेहर वास्तव में उस पुराने साथी का पोता रेन जिंगचुन है। उसने सचमुच एक खजाना उठा लिया। ऐसा लगता है कि इस वू फैंग शहर की बिजली व्यवस्था पूरी तरह से बदल जाएगी। वू शुआन, उस मेहर के साथ आपका रिश्ता खराब नहीं है। आपको इसे अच्छे से बनाए रखना होगा। इस लड़के की उत्पत्ति निश्चित रूप से सरल नहीं है। संभवतः उसके दैवीय क्षेत्र के साथ अनगिनत जटिल संबंध हैं। वू जुआन ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने भी नहीं सोचा था कि मेहर के पास वास्तव में अभी भी ऐसी पहचान है। लेकिन उनके साथ बातचीत के इन कुछ दिनों के दौरान मुझे पता चला कि मिहिर एक ऐसा व्यक्ति है जो दयालुता और नाराजगी में स्पष्ट रूप से अंतर करता है। जब तक हमारा अल्केमिस्ट एसोसिएशन उसे उकसाने की पहल नहीं करेगा, तब तक उसका हमारे प्रति कोई गलत इरादा नहीं होगा। डैन चेंजी ने सिर हिलाया और कहा, यह मिहिर का भी धन्यवाद है कि मैं अंतः dragon tiger mighty soul pill को परिष्कृत कर सका। इस dragon tiger mighty soul pill के साथ यह माना जा सकता है कि मेरे दिव्य लोक में चढ़ने का दिन दूर नहीं होगा। मैं कल से अपना बंद एकांतवास प्रारंभ करूंगा। रही बात उस शादी की तो आप ही सामने आएंगे। मुझे एक बड़ा उपहार भेजने में मदद करना याद रखें।
इस दिन सिटी लॉर्ड मैनर को लालटेन और सजावट से सजाया गया था, जिसमें हर्षोल्लास का माहौल था। रेन जिंगचुन के दबंग स्वभाव के तहत सिटी लॉर्ड मैनर हमेशा एक निर्जीव वातावरण से भरा हुआ था। एक भी आदमी ऐसा न था जो ऊँची आवाज़ में बात करने की हिम्मत करता। भगवान जाने कितने वर्षों से इस सिटी लॉर्ड मैनर में इतनी भीड़ थी। सिटी लॉर्ड मैनर के प्रवेश द्वार पर लोगों की भीड़ थी। शो देखने और बधाई उपहार देने वालों ने प्रवेश द्वार के सामने पूरी सड़क को व्यावहारिक रूप से अवरुद्ध कर दिया। सिटी लॉर्ड ने वास्तव में एक आत्मनिंदा आदेश जारी किया। यह सचमुच अभूतपूर्व है। हाँ, दुनिया को निर्देशित करते हुए सिटी लॉर्ड का स्थान सर्वोपरि है। वह हमेशा से बहुत दबंग रहे थे। इस बार उन्होंने वास्तव में अपनी बेटी और दामाद की खातिर एक आत्मनिंदा जारी की। यह सचमुच बहुत बड़ा आश्चर्य है। अरे, तुम्हें अभी तक पता नहीं है, है ना? सिटी लॉर्ड ने आत्मनिंदा जारी करने का आदेश अपनी बेटी और दामाद के कारण नहीं दिया था। यह उनके नाना के कारण था। वहां यह वह युवक है जो प्रवेश द्वार पर मेहमानों का स्वागत कर रहा है। आप कैसे जानते हो? मेरे जीजा की पत्नी की छोटी बहन की तीसरी मौसी सिटी लॉर्ड मैनर में नौकरानी है। यह बात सिटी लॉर्ड मैनर में काफी समय तक फैली हुई थी। सिटी लॉर्ड का यह पोता बहुत ही दुर्जेय है। मैंने सुना है कि उसने काओ परिवार की हजारों क्वेरी वॉल को लगभग पलट दिया था। सिटी लॉर्ड द्वारा इस पोते को स्वीकार करने से सिटी लॉर्ड मैनर की ताकत और भी अधिक हो जाएगी। इस दुनिया में कोई भी दीवार ऐसी नहीं थी जिसमें कोई दरार न हो। इसके अलावा रेन जिंगचुन ने इस बार इन अफवाहों को नियंत्रित करने की योजना नहीं बनाई, इसलिए यह धीरे धीरे सिटी लॉर्ड मैनर से भी फैल गया। इसके अलावा मेहर की प्रतिष्ठा का प्रसारण सिटी लॉर्ड मैनर के लिए अधिक फायदेमंद होगा। आज मेहर ने जू जिहुई के साथ रहने की पहल की और मेहमानों का स्वागत करने का काम किया। पिता और मां की बड़ी शादी के लिए बेटे के रूप में स्वाभाविक रूप से उसे सावधानी से इंतजार करना पड़ा। अल्केमिस्ट एसोसिएशन बुजुर्ग वू जुआन आ गए हैं। आवाज अभी खत्म नहीं हुई थी और वो जुआन बड़ी हँसी के साथ मेहर के पास आगे आई। उन्होंने कहा, छोटे भाई ये बधाई हो, बधाई हो। हाँ हाँ, बड़ा भाई बहुत जल्दी आ गया, जल्दी से अंदर बैठ जाओ। मेहर ने भी हँसते हुए कहा, बैठने की कोई जल्दी नहीं, बैठने की कोई जल्दी नहीं। छोटे भाई, आज तुम्हारे पिता का खुशी का दिन है। बड़े भाई के इस बधाई उपहार को छोड़ा नहीं जा सकता, लेकिन मेरा यह उपहार किसी और द्वारा प्रदान किया गया उपहार है। छोटे भाई, कृपया गुस्सा मत होइए, वो जुआन ने हँसते हुए कहा। मिहिर ने हाथ लहराते हुए कहा, बड़े भाई साहब यहाँ क्या कह रहे हैं? आपका आना पहले से ही मुझे जबरदस्त चेहरा दे रहा है। मैं पागल होने की हिम्मत कैसे कर सकता हूँ? हाँ हाँ, तो फिर यह अच्छा है। युवा भाई, मुख्य भोज में सारी शराब साफ कर दो, मेरे लिए बदलो, वो शुआन ने रहस्यमयी मुस्कान के साथ कहा। यह सुनते ही मिहिर की आँखें चमक उठीं। क्या ऐसा हो सकता है कि इस बूढ़े व्यक्ति ने अमर स्मरण जेड ब्रू को इतनी जल्दी किण्वित कर दिया हो? वो जुआन ने मिहिर की आँखों को देखा और जान लिया कि मिहिर ने पहले ही इसका अनुमान लगा लिया था। उन्होंने तुरंत ही मिहिर को सस्पेंस में नहीं रखा। उसने हाथ बढ़ाकर हिलाते हुए कहा, आओ दोस्तों, सारी शराब अंदर ले जाओ। नौकरों का एक समूह बोझ उठाकर भीड़ से बाहर चला गया। मिहिर की आँखें छलक गईं।
वास्तव में वहाँ लगभग बीस बैरल थे। बीस बैरल शराब कुछ भी नहीं थी। लेकिन अमर स्मरण जेड ब्रू के बीस बैरल पूरे वू फार्म शहर में हलचल मचाने के लिए पर्याप्त थे। ये सभी लकड़ी के बैरल दक्षिणी चंदन से बनाए गए थे। हालाँकि उन सभी को बंद कर दिया गया था, फिर भी सुगंध फैल गई, जिससे तुरंत ही बहुत से लोग मदहोश हो गए। यह कौन सी शराब है? बहुत सुगंधित। यह बिना सील तोड़े पहले से ही बहुत सुगंधित है। अगर मुझे इसका स्वाद मिल जाए तो मैं मरने को भी तैयार हो जाऊँगा। अरे अज्ञानी और अज्ञानी बहुत। मैं इस अल्कोहल की खुशबू को सूंघ रहा हूँ। यह अवश्य ही प्रसिद्ध अल्केमी सॉवरेन फू युनजिंग की अमर स्मृति जेड ब्रू होगी। मैंने एक बार कई सौ फीट दूर से शराब की खुशबू सूंघ ली थी। इसने मुझे कई दिनों तक याद दिलाया। यह वास्तव में अमर स्मरण जेड ब्रू है। हे भगवान, क्या यह बढ़िया शराब नहीं है जिसे अल्केमी सॉवरेन फू युनजिंग ने जमा करके रखा है? एक साथ इतने सारे लोग क्यों हैं? आगे, इसे मास्टर वू जुआन द्वारा क्यों वितरित किया जाएगा? वह मैं नहीं जानता। इसके अलावा, मुझे लगता है कि यह अल्कोहल सुगंध वास्तव में पिछली बार की तुलना में और भी अधिक सुगंधित है। इन अमर स्मरण जेड ब्रू की गुणवत्ता संभवतः अल्केमी सॉवरेन फू युनजिंग द्वारा बनाई गई वाइन से भी ऊपर है। अमर स्मरण जेड ब्रू के बीस बैरल। इससे आसपास की भीड़ में तुरंत हंगामा मच गया। अमर स्मरण जेड ब्रू वू फांग शहर में बहुत प्रसिद्ध था। कई लोगों ने इसका सिर्फ़ नाम ही सुना था, लेकिन कभी देखा नहीं था। एक बार दूर से शराब की खुशबू सूंघने का अवसर पाना पहले से ही तीन जन्मों का सौभाग्य था। लेकिन आज वो जुआन ने एक बार में बीस बैरल बाहर निकाले। यह सचमुच बहुत आश्चर्यजनक था। कई मार्शल कलाकार लगातार लार टपका रहे थे, उन लोगों की मौत से ईर्ष्या कर रहे थे जो भोज में बैठ सकते थे और इस शराब को पी सकते थे। मिहिर ने स्थिति देखी और अपनी हँसी नहीं रोक सका और बोला, बड़ा भाई बहुत दिखावटी है। ठीक है तो मैं इसे पहले ले लूँगा। धन्यवाद, बड़े भाई। हाँ हाँ। हमारे बीच धन्यवाद देने के लिए अब भी क्या बचा है? इसके अलावा मैं यहाँ बुद्ध को उधार फूल भेंट कर रहा हूँ। मैं केवल सामग्री उपलब्ध कराने के लिए जिम्मेदार हूँ। ओह, ठीक है, मेरे पास अभी भी यहाँ एक बधाई उपहार है। यह चेयरमैन का है। वह फ़िलहाल एकांतवास में हैं और गोलियों का शोधन कर रहे हैं, इसलिए वह व्यक्तिगत रूप से यहाँ नहीं आ सकते। लेकिन उन्होंने मुझे अपना आभार व्यक्त करने पर मजबूर कर दिया। वो जुआन मुस्कुराया और एक लंबी तलवार निकाली। उसमें से ठंडी हवा बह निकली। मार्शल कलाकारों को देखने वाले लोग महसूस कर सकते थे कि दमनकारी ठंडी हवा कई सौ फीट की दूरी से अलग हो गई थी। यह अभी भी उस परिस्थिति में था जहाँ वो जुआन ने सार ऊर्जा का उपयोग नहीं किया था। मिहिर ने वुजुआन के हाथ से लंबी तलवार ले ली और प्रशंसा करते हुए कहा, बहुत बढ़िया तलवार। वो जुआन ने मुस्कुराते हुए कहा, इस तलवार का नाम जुआनिंग तलवार है, यह एक निम्न श्रेणी की गहन कलाकृति है। मिहिर ने अपना सिर हिलाया और हाथ जोड़कर कहा, बड़े भाई, जब आप लौटेंगे तो मेरी ओर से लॉर्ड चेयरमैन को धन्यवाद देने में मेरी मदद करें। डैन चेंजी की ओर से यह बधाई उपहार ये हैंग और पत्नी के नाम पर दिया गया था। दरअसल ये मिहिर के लिए तैयार किया गया था। गहन कलाकृतियाँ आत्मा की कलाकृतियों से भिन्न थीं, दो पूरी तरह से अलग अवधारणाएँ। स्पिरिट कलाकृतियाँ जो अधिक महँगी थीं, उन्हें बाज़ार में एसेंस क्रिस्टल का उपयोग करके भी खरीदा जा सकता था। हालाँकि गहन कलाकृतियों की मांग थी, लेकिन आपूर्ति नहीं थी। भले ही आपके पास बहुत सारे सार क्रिस्टल हों, फिर भी उन्हें कुछ व्यापारिक कंपनियों से खरीदना बहुत कठिन है।
गहन कलाकृतियां मूल रूप से दिव्य ट्रैवर्सिंग क्षेत्र विशेषज्ञों द्वारा उपयोग किए गए सभी हथियार थे। वे अनंत विश्व में अत्यंत दुर्लभ थे। डैन चेंजी ने अपनी शुरुआती चाल से एक निम्न श्रेणी की गहन कलाकृति दी। इसे फिजूल खर्ची कहा जा सकता है, लेकिन मिहिर पर कोई मनोवैज्ञानिक बोझ नहीं था, क्योंकि उन्होंने डैन चेंजी को dragon tiger mighty soul pill पूरा करने में मदद की थी। इस औषधीय गोली की कीमत दूसरों को तो पता नहीं थी, लेकिन मिहिर को कैसे पता नहीं चलता। उनकी एक गहन कलाकृति को स्वीकार करने से उन्हें पहले से ही नुकसान उठाना पड़ रहा था, लेकिन डैन चेंजी उसे एक उपहार देने के लिए याद रखने में सक्षम होने से यह गिना गया कि उसके पास भी दिल है। इसके अलावा मिहिर की ताकत में वृद्धि के बाद कैंगहुआ तलवार पहले से ही धीरे धीरे कुछ हद तक कमजोर होती जा रही थी और कैंगहुआ तलवार की गुणवत्ता पहले ही सीमा तक पहुंच गई है। अगर और पाबंदियां जोड़ी गईं तो बिखरने का खतरा था। हालांकि वह अभी जुआनिंग तलवार की पूरी शक्ति को उजागर करने में असमर्थ था, लेकिन यह कैंगहुआ तलवार से कहीं अधिक शक्तिशाली थी। ये भी सिर्फ मिहिर ही था। एक अन्य C transformation realm martial artist को लेते हुए वे केवल कुछ उच्च स्तरीय स्पिरिट आर्टिफैक्ट का उपयोग कर सकते थे, लेकिन मिहिर की मार्शल तकनीकें अत्यधिक स्वर्ग विरोधी थीं। साधारण आत्मा की कलाकृतियां उसकी तलवार की चाल की वास्तविक शक्ति को उजागर नहीं कर सकीं। मिहिर और वू शुआन के बीच कुछ देर तक हल्की फुल्की बातचीत हुई, फिर वू शुआन सीट लेने के लिए अंदर चला गया। थोड़ी देर में नौकर ने एक बार फिर पुकारा, काओ परिवार का मुखिया आ गया है। काओ झेंग के चेहरे पर भाव मंद थे। उसने मिहिर को देखा और मुस्कुराते हुए बधाई देने के लिए मजबूर हो गया, छोटे भाई ये बधाई हो, बधाई हो। आने वाले मेहमान थे। जाहिर तौर पर मिहिर किसी मुस्कुराते हुए व्यक्ति को थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ नहीं बढ़ाएगा। उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिहिर जानता था कि काओ झेंग ने ये कुछ दिन बहुत अच्छे से नहीं बिताए, लेकिन उन्हें इसकी ज्यादा परवाह भी नहीं थी। चूंकि रेन जिंगचुन अभी भी तकनीकी रूप से उनके दादा थे, इसलिए मिहिर को स्वाभाविक रूप से रेन परिवार की ओर झुकना पड़ा। काओ परिवार कैसा होगा, मिहिर को इसकी कोई चिंता नहीं थी। हालांकि मिहिर को पता था कि काओ झेंग निश्चित रूप से आज खाली हाथ नहीं आएंगे। उसे कम से कम कुछ तो दिखाना ही था। दरअसल काओ जेन ने अपनी आस्तीन के अंदर से कागज की एक पर्ची निकाली और उसे मिहिर की ओर बढ़ाते हुए कहा, इस बूढ़े व्यक्ति ने थोड़ा सा मामूली उपहार तैयार किया है। मुझे आशा है कि लिटिल ब्रदर ये कृपया इसे स्वीकार कर सकते हैं। मिहिर ने कागज की पर्ची लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाया और थोड़ा स्तब्ध होने से खुद को नहीं रोक सका। काओ परिवार का बड़ा उपहार काफी महत्वपूर्ण है, मिहिर ने काओ झेंग की ओर देखा और आधी मुस्कान के साथ कहा। काओ झेंग के मुंह के कोने हिल गए और उसने मुस्कुराते हुए कहा, छोटा भाई ये बहुत दयालु है। आपके पिता की भव्य शादी वो फैंग शहर के एक हिस्से के रूप में मेरे काओ परिवार को स्वाभाविक रूप से कुछ प्रस्तुत करने योग्य तैयार करना होगा। मिहिर ने थोड़ा सिर हिलाया और जू जिहुई को कागज की पर्ची देते हुए कहा, भाई जिहुई, मैं काओ परिवार के इस बड़े उपहार से अभिभूत हूँ। बेहतर होगा कि आप इसे सीधे ओल्ड मास्टर के सामने प्रस्तुत करें। जू जिहुई पहले दो लोगों की बातचीत सुनकर चकित हो गई थी। काओ झेंग ने जो चीज सौंपी वह एक अनुबंध प्रतीत हो रही थी। क्या यह संभव था कि सिटी लॉर्ड मैनर सीधे सिटी लॉर्ड मैनर को व्यवसाय दे रहा था? ऐसा उपहार निश्चित रूप से साधारण नहीं कहा जा सकता। उसने संदेहपूर्वक मिहिर के हाथों से अनुबंध प्राप्त किया और उस पर एक संक्षिप्त नजर डाली। उसका पूरा व्यक्तित्व अनायास ही कांप उठा और उसने कागज की पर्ची को लगभग फेंक दिया।
जू जिहुई ने काओ झेंग पर एक नज़र डाली और फिर मिहिर पर नज़र डाली। उसके हृदय में आश्चर्य इससे अधिक नहीं हो सकता था। उसके हाथ में जो था वह सचमुच एक अनुबंध था। सिवाय इसके कि यह अनुबंध काओ परिवार का कोई सामान्य व्यवसाय नहीं था, बल्कि उत्तम जेड मंडप था जो पूरे उत्तरी डोमेन में प्रसिद्ध था। यह काओ परिवार का सबसे बड़ा व्यवसाय था। यह सबसे अधिक लाभदायक व्यवसाय भी था। हालाँकि यह सबसे महत्वपूर्ण बात नहीं थी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि उत्तम जेड मंडप के अंदर हज़ार क्वेरी वॉल थी। काओ परिवार के लिए हज़ारों क्वेरी वॉल के महत्व को सार क्रिस्टल का उपयोग करके आसानी से परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। यहीं पर काओ परिवार की नींव पड़ी। यह वह आधार भी था जिस पर काओ परिवार जीवित रहने के लिए निर्भर था। हज़ारों क्वेरी वॉल के बिना काओ परिवार भी एक साधारण कीमिया परिवार ही था। वे रेन परिवार से अलग नहीं होंगे। इसके अलावा थाउज़ेंड क्वेरी वॉल के बिना काओ परिवार के लिए सिटी लॉर्ड्स का मैच होना बिल्कुल असंभव था। उन्हें जल्द ही पूरी तरह से दबा दिया जाएगा। क्या काओ झेंग का मस्तिष्क क्षतिग्रस्त हो गया था? वरना वह बधाई उपहार के लिए इस तरह की चीज़ का उपयोग क्यों करेगा? यह यह जू जिहुई कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसे नहीं पता था कि उसे क्या कहना चाहिए। काओ झेंग ने मेहर को गौर से देखा और अचानक पीछे मुड़कर ऊँची और स्पष्ट आवाज़ में सभी से कहा, हर कोई आज सिटी लॉर्ड की बेटी की भव्य शादी की तारीख उधार लेकर मेरा काओ परिवार उपहार के रूप में उत्तम जेड मंडप देगा। आज से थाउज़ेंड क्वेरी वॉल का आधिकारिक स्वामित्व सिटी लॉर्ड मैनर के पास होगा। काओ झेंग के चेहरे का मांस हिल रहा था, लेकिन उन्होंने फिर भी दृढ़ता से कहा, हज़ार क्वेरी वॉल कभी भी काओ परिवार की हज़ार क्वेरी वॉल नहीं थी, बल्कि अंतहीन दुनिया के सभी कीमियागरों की हज़ार क्वेरी वॉल थी। काओ परिवार ने थाउज़ेंड क्वेरी वॉल को हमेशा हमारी निजी संपत्ति माना था। सचमुच हर किसी के साथ अन्याय। वो फैन सिटी अनंत विश्व की कीमिया पवित्र भूमि है। थाउज़ेंड क्वेरी वॉल का प्रबंधन सिटी लॉर्ड मैनर द्वारा किया जाना चाहिए। बात खत्म होने पर काओ झेंग का पूरा व्यक्तित्व काफ़ी बूढ़ा हो गया लग रहा था। काओ परिवार ने कई हज़ार वर्षों तक जो श्रम साध्य काम किया, उसे उन्होंने दोनों हाथों से इसी तरह दे दिया। यह उनके लिए एक ज़बरदस्त परीक्षा थी। यहाँ तक कि मेहर को भी उम्मीद नहीं थी कि काओ झेंग के पास वास्तव में इतनी बड़ी भावना होगी जो सीधे सिटी लॉर्ड मैनर को एक्सक्लूसिव जेड पवेलियन दे देगी। हज़ारों क्वेरी वॉल ने वास्तव में मेहर के लिए कोई खास चुनौती पेश नहीं की, लेकिन जब मिहिर थाउज़ेंड क्वेरी वॉल को चुनौती दे रहा था तो उसे थाउज़ेंड क्वेरी वॉल की ताकत का भी गहराई से अनुभव हुआ। हालाँकि उन्होंने केवल अंतिम 20 प्रश्नों के उत्तर दिए, लेकिन इन 20 प्रश्नों में से एक भी अत्यधिक उच्च मानकों का प्रतिनिधित्व नहीं करता था। इन कई हज़ार वर्षों में अंतहीन दुनिया की कीमिया पथ शक्तियों के ज्ञान का क्रिस्टलीकरण बिल्कुल भी अवांछित प्रतिष्ठा नहीं थी। काओ झेंग के शब्दों ने उपस्थित सभी मार्शल कलाकारों को चौंका दिया, जब तक कि वे अंदर से कोमल और बाहर से कुरकुरे नहीं हो गए। क्या काओ परिवार वास्तव में सिटी लॉर्ड मैनर को थाउज़ेंड क्वेरी वॉल सौंपना सहन कर सकता है? यह ऐसा क्यों है? यह अंतहीन दुनिया की कीमिया दुनिया के लिए एक प्रमुख युग की घटना है।
थाउज़ेंड क्वेरी वॉल के बिना काओ परिवार अब भी सिटी लॉर्ड मैनर से कैसे प्रतिस्पर्धा करेगा? यह काओ झेंग कोई बहुरूपिया नहीं है है ना? इस तरह की बात का मज़ाक नहीं उड़ाया जाना चाहिए। हर कोई काओ झेंग की इस हरकत के पीछे की मंशा का अंदाज़ा लगा रहा था। लेकिन कोई भी यह अनुमान नहीं लगा सकता था कि काओ झेंग वास्तव में अपने सामने वाले युवाओं से भयभीत था। हालाँकि कुछ लोगों ने मिहिर द्वारा थाउज़ेंड क्वेरी वॉल को चुनौती देने वाले सुरागों का भी अनुमान लगाया, फिर भी उनके लिए इस तरह की प्रमुख चीज़ को मिहिर से जोड़ना बहुत कठिन था। यह एक पागलपन भरा कदम था। दुनिया में काओ झेंग किससे डरते थे? काओ झेंग ने रेन जिंगचुन के साथ इतने लंबे समय तक अंधेरे में लड़ाई की थी। वह संभवतः ऐसा कदम कैसे उठा सकता है? मिहिर ने काओ झेंग की ओर देखा और उसकी भावना की व्यापकता की थोड़ी प्रशंसा भी की। इस प्रकार की त्वरित और उपयुक्त निर्णय शक्ति हर किसी के पास नहीं हो सकती थी। चूँकि काओ परिवार का मुखिया इतना उदार है, मेरा सिटी लॉर्ड मैनर स्वाभाविक रूप से कंजूस नहीं होगा। कल से मैं एक मंच खोलूँगा और लगातार पाँच दिनों तक एक्सक्लूसिव जेड पवेलियन में व्याख्यान दूँगा। जब तक वे कीमियागर हैं, वे आ सकते हैं और व्याख्यान सुन सकते हैं। मिहिर ने अचानक ऊँची आवाज़ में कहा, क्या? वह युवक एक मंच खोलकर व्याख्यान देना चाहता है। कौन है ये? बहुत अहंकारी। क्या तुम मज़ाक कर रहे हो? वह सिटी लॉर्ड का पोता है। उन्होंने कुछ दिन पहले थाउज़ेंड क्वेरी वॉल पर सातवें स्तर के बीस प्रश्नों को चुनौती दी थी। इसके अलावा उन सभी का उत्तर सही दिया गया था। कोई रास्ता नहीं, ठीक है। उसकी उम्र को देखते हुए वह महज सत्रह से अठारह साल का है। उसे कीमिया का इतना गहन और गहरा ज्ञान कैसे हो सकता है? अरे, वह मुझे नहीं पता। लेकिन आपको उसकी कम उम्र के कारण उसे कम नहीं आंकना चाहिए। मैंने एक कहानी सुनी है कि सिटी लॉर्ड ने इस बार अपने पोते की वजह से आत्मनिंदा जारी की थी। शायद काओ परिवार की यह कार्रवाई भी उसी के कारण है। यह यह कैसे संभव है? एक सत्रह वर्षीय युवा वास्तव में इस तरह का पृथ्वी विध्वंसक प्रभाव पैदा कर सकता है। मैंने इसे केवल सुना है। इस पर विश्वास करना या न करना आप पर निर्भर है। लेकिन मेरी राय में यह ज़्यादा दूर नहीं है। मिहिर की बातों से भीड़ में बड़ी खलबली मच गई। हज़ारों क्वेरी वॉल के मालिक बदल गए, जो मंच खोल रहा था और व्याख्यान दे रहा था वह वास्तव में सिटी लॉर्ड नहीं बल्कि उनका पोता था। मिहिर का स्वर्ग विरोधी प्रदर्शन ज़्यादातर एंडलेस वर्ल्ड के ऊपरी क्षेत्रों में प्रसारित हुआ। और इन साधारण मार्शल आर्टिस्टों और कीमियागरों की मिहिर के बारे में समझ बेहद सीमित थी। लेकिन जो खबर फैली थी उससे यह भी पता चल रहा था कि यह युवक बिल्कुल सामान्य से हटकर था। बात सिर्फ़ इतनी थी कि मंच खोलना और व्याख्यान देना कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो सामान्य लोग करने की हिम्मत कर सकें। आज इतने सारे लोगों के सामने मिहिर ने ऐसा वादा किया। क्या उसमें इसे रखने की क्षमता थी? अल्पसंख्यक लोगों ने इस पर विश्वास किया। लेकिन अधिकांश लोगों ने इस पर विश्वास नहीं किया। एक सत्रह साल का युवा कह रहा है कि एक मंच खोलो और व्याख्यान दो। ये तो बस एक मज़ाक था। कई लोगों का मानना था कि कुछ दिनों बाद मिहिर को निश्चित रूप से सिटी लॉर्ड द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाएगा। सिटी लॉर्ड व्याख्यान देने वाले होंगे।
थाउज़ेंड क्वेरी वॉल के मालिकों को बदलना और फिर सिटी लॉर्ड महामहिम का एक मंच खोलने और व्याख्यान देने के लिए आगे आना कुछ उचित था। मिहिर का अनुभव बहुत सही था और वह इस दृश्य को दबाने में बिल्कुल भी असमर्थ था। मिहिर के ऐसा करने का स्वाभाविक कारण यह था कि उसके अपने विचार थे। अब जबकि भयंकर आंधी की दुनिया उन्हें एक हिंसक बाघ की तरह घूर रही थी, अंथीन दुनिया के कीमियागरों के लिए भले ही वे थोड़ी सी ताकत बढ़ा सकें, फिर भी यह अच्छा था। इसलिए वह एक मंच की मेजबानी करने और व्याख्यान देने में पाँच दिन बर्बाद करना पसंद करेंगे। शायद इससे कुछ कीमियागरों को काफी फायदा हो सकता है। इसके अलावा चूंकि सिटी लॉर्ड मैनर ने थाउजेंड क्वेरी वॉल पर कब्जा कर लिया था, इसलिए उनके पास कम से कम कुछ संकेत होने चाहिए थे ताकि इन कीमियागरों को पूरे दिल से समर्पण करने दिया जा सके। मिहिर को वह बूढ़ा रेन जिंगचुन पसंद नहीं था, लेकिन मिहिर के पास अभी भी एक और योजना थी। अगले सिटी लॉर्ड का पद वह ये हैंग की ओर से स्वीकार करेगा। उसके साथ ये हैंग निश्चित रूप से दस वर्षों के भीतर कीमिया सॉवरेन दायरे में प्रवेश कर जाएगा। वो फांग शहर पर कब्जा करने के लिए उनसे अधिक उपयुक्त कोई नहीं था। पिताजी कई वर्षों से शिकायतें झेल रहे थे। उसे कम से कम अपना सिर ऊंचा रखना होगा। काओ झेंग ने मिहिर की ओर गहराई से देखा और हाथ जोड़कर कहा, तब मुझे लिटिल ब्रदर ये को परेशान करना होगा। कल यह काओ लिटिल ब्रदर ये का व्याख्यान सुनने के लिए निश्चित रूप से वहां होगा। काओ झेंग के शब्द मिहिर द्वारा एक मंच खोलने और व्याख्यान देने की वास्तविकता को मौन रूप से स्वीकार करने के बराबर थे। उनके इस रवैये से एक बार फिर भीड़ में हड़कंप मच गया। काओ परिवार की स्थापना के साथ वह वास्तव में मिहिर का व्याख्यान सुनने जा रहा था। मार्शल आर्टिस्ट और कीमियागर सभी मिहिर को आश्चर्य भरी नजरों से देख रहे थे। ठीक इसी समय एक नौकर ने फिर जोर से पुकारा, स्वर्गीय मार्शल संप्रदाय के पुराने पूर्वज निंग, असंख्य तलवार संप्रदाय के पुराने पूर्वज किन और प्रोफाउंड आइस संप्रदाय के पुराने पूर्वज जिंग जुआन आ गए हैं। कोई रास्ता नहीं, ठीक है। तीन संप्रदायों के पुराने पूर्वज वास्तव में यही हैं। उनकी किस प्रकार की स्थिति है? वास्तव में सिटी लॉर्ड की बेटी की शादी के कार्यक्रम में व्यक्तिगत रूप से शामिल होने के लिए क्या तीनों पुराने पूर्वज गठबंधन की स्थापना से संबंधित मामलों की तैयारी नहीं कर रहे थे? वास्तव में शादी में शामिल होने के लिए अपने व्यस्त कार्यक्रम से समय निकालने के लिए ये तीन पुराने पूर्वज सिटी लॉर्ड के पोते के कारण भी यहाँ नहीं हैं, है ना? निंग यिक्सियन तिकड़ी के आगमन से हंगामा मच गया। उनकी पहचान बहुत ऊंची थी। इसके अलावा जब वे आधिकारिक मामलों में व्यस्त थे तो तार्किक रूप से प्रत्येक संप्रदाय से एक दिव्य ट्रेवर्सिंग क्षेत्र विशेषज्ञ को भेजना पर्याप्त होना चाहिए। किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि वे सचमुच यहाँ व्यक्तिगत रूप से आएंगे। इस वक्त कई लोग पहले से ही अंदाजा लगा रहे थे कि ये तीनों लोग मिहिर के लिए भी आए हैं। हाँ हाँ हाँ, छोटे भाई ये यह बूढ़ा आदमी यहाँ बधाई देने आया है। किन होंगताओं की आवाज एक महान घंटी की तरह थी और वास्तव में बहुत प्रसन्न दिखती थी। उसने मिहिर की बाह पकड़ ली और बहुत करीब आ गया। किन होंगताओं की इस हरकत से मिहिर हतप्रभ रह गया। उसने मन ही मन सोचा कि क्या यह संभव है कि इस बूढ़े व्यक्ति ने गलत दवा खा ली हो। अगर निंग यिक्सियन ने इस तरह की कार्रवाई की तो उन्हें बहुत आश्चर्य नहीं होगा। लेकिन किन होंगताओं को अभी भी उससे काफी शिकायत थी। उसका ऐसा रवैया कैसे हो सकता है?
मेहर की संदिग्ध आंखों को देखकर निंग यिक्सियन ने मुस्कुराते हुए समझाया, जब से किन यान ट्रैंक्विल क्लाउड सेक्ट यात्रा से लौटा है, उसने कड़वे सबक पर विचार किया है। कुछ दिन पहले वह पहले ही समुद्री परिवर्तन क्षेत्र में प्रवेश कर चुका है और एक सोल सागर क्षेत्र विशेषज्ञ बन गया है। किन यान के एकांत से बाहर निकलने के बाद उन्होंने कहा कि इस बार सफलतापूर्वक बाहर निकलने में सक्षम होने के लिए वह जिस व्यक्ति के प्रति सबसे अधिक आभारी हैं, वह आप थे। हुहू, इस मामले के लिए ओल्ड मैन किन ने कई दिनों तक हमारे सामने दिखावा भी किया। मिहिर को तब समझ आया जब उसने सुना। यह सिर्फ इतना था कि उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि किन यान वास्तव में इतनी जल्दी टूट जाएगा। समुद्री परिवर्तन क्षेत्र से लेकर सोल सागर क्षेत्र तक एक अविश्वसनीय बाधा थी। यह निचले तीन लोकों से मध्य तीन लोकों में संक्रमण की चौकी थी। यहां तक कि स्वर्ग के इन अद्वितीय चुने हुए किन यान के लिए भी इस बाधा को पार करने के लिए बहुत लंबे समय के संचय की आवश्यकता थी। किन यान, गो ताओकुन और येन यान हुआ, ये तीन लोग मूल रूप से आमने सामने चल रहे थे। यह सोचने के लिए कि यह वास्तव में किन यान ही था जो सबसे पहले इस कदम से आगे बढ़ा। उहू, तो ऐसा ही है। तब मुझे पुराने पूर्वज किन को बधाई देनी होगी, मिहिर ने मुट्ठियां बजाकर बधाई दी। हाँ हाँ, हम दोनों एक साथ। छोटे भाई, ये मेरे साथ विनम्र होने की जरूरत नहीं है। भविष्य में मुझे बड़ा भाई भी कहो तो चलेगा। आपके पिता और माता अपने पारिवारिक कुल में लौट रहे हैं और आनंदपूर्वक विवाह कर रहे हैं। बड़े भाई के रूप में मुझे चाहे कुछ भी हो आकर बधाई देनी ही पड़ेगी। इस गूस प्लम ट्रेजर आर्मर का उपयोग मैंने अपने शुरुआती दिनों में किया था। यह पहले से ही एक गहन कलाकृति के बेहद करीब है, किन होंगताओ ने जोर से हंसते हुए कहा। मिहिर का हृदय द्रवित हो गया। रक्षात्मक भावना वाली कलाकृतियां प्राप्त करना बेहद कठिन था और आक्रामक कलाकृतियों की तुलना में उनका मूल्य बहुत अधिक होता था। हालांकि यह गूस प्लम खजाना कवच अभी तक एक गहन कलाकृति के स्तर तक नहीं पहुंचा था, लेकिन इसका मूल्य पहले से ही जुआनिंग तलवार से कम नहीं था जो डैन चेंजी ने उपहार में दिया था। किन होंगताओ का यह कदम बहुत ही असाधारण था। आप इस बूढ़े आदमी की शुरुआती चाल गूस प्लम ट्रेजर आर्मर है। क्या यह हम दोनों के लिए कठिन नहीं है? सौभाग्य से इस बूढ़े आदमी मेरे पास तैयारी है। आओ मिहिर, यह अर्थकोर स्पिरिट एसेंस मिल्क है। आपको अपने ज्ञान से इसका मूल्य जानना चाहिए। यह बिल्कुल ओल्ड मैन किन के गूस प्लम ट्रेजर आर्मर से नीचे नहीं है, निंग यिक्सियन ने मुस्कुराते हुए कहा। मिहिर, यह हमारे प्रोफाउंड आइस सेक्ट का विशेष उत्पाद आइस हार्ट ट्रैंक्विल लोटस है। यह कमल हर सौ साल में केवल एक बार खिलता है। यहां तक कि मेरे गहन बर्फ संप्रदाय में भी यह एक अत्यंत दुर्लभ वस्तु है, जिन जुआन ने कहा। जब मिहिर ने इस आइस हार्ट ट्रैंक्विल लोटस को देखा तो वह अपने दिल में बेहद खुश होने से खुद को नहीं रोक सका। उसे वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि आइस हार्ट ट्रैंक्विल लोटस वास्तव में अंतिम दुनिया में मौजूद है। यह ice heart tranquil lotus tier पांच आइटम था। जो लोग बर्फ विशेषता खेती कानूनों में खेती करते थे उनके लिए यह एक बहुत ही फायदेमंद वस्तु थी। इसे पूरा निगलने पर भी इसकी तुलना दस साल की कड़वी खेती से की जा सकती है।
प्रोफाउंड आइस सेक्ट के मार्शल कलाकारों के लिए यह बिल्कुल एक बेहद कीमती स्पिरिट दवा थी। बेशक मिहिर को इसकी कोई चिंता नहीं थी। उसके इतने प्रसन्न होने का कारण यह था कि यह आइस हार्ट ट्रैंक्विल लोटस एक प्रकार की टियर पांच औषधीय जड़ी बूटी थी। यह टियर पांच औषधीय गोली five revolution ice heart pill को परिष्कृत करने के लिए भी अनिवार्य सामग्री थी। लुएर के शरीर में पुरानी बीमारी के इलाज के लिए यह five revolution ice heart pill एक चमत्कारिक अमृत थी। इतने लंबे समय तक लुएर मिहिर की स्थानिक आत्मा कलाकृति के अंदर रह रही थी क्योंकि वह खेती करने में असमर्थ थी। लेकिन मिहिर का वर्तमान क्षेत्र लुएर की पुरानी बीमारी को खत्म करने में मदद करने में असमर्थ था। मिहिर के लिए यह बात हमेशा चिंता का विषय रही। यह आइस हार्ट ट्रैंक्विल लोटस बहुत ही कम देखने को मिलता था। मिहिर ने तो यहां तक सोच लिया था कि शायद यह अंतहीन दुनिया में नहीं मिलेगा। कौन जानता था कि यह बिना किसी प्रयास के प्राप्त हुआ था। यह वास्तव में प्रोफाउंड आइस सेक्ट का विशेष उत्पाद था। जब तक मिहिर दिव्य ट्रैवर्सिंग दायरे में प्रवेश करता है, तब तक इस पांच क्रांतियों वाली आइस हार्ट पिल को परिष्कृत करना स्वाभाविक रूप से आसानी से पूरा हो जाएगा। मिहिर ने खुशी को अपने दिल में समेट लिया और हाथ जोड़कर तीनों लोगों से कहा, तीनों पुराने पूर्वजों को बहुत बहुत धन्यवाद। बड़े भाई वुजुआन ने सबके लिए इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू तैयार किया। तीन पुराने पूर्वज कृपया स्वाद लेने के लिए अंदर जाएं। किन होंगताओ की आंखें चमक उठीं और उन्होंने परमानंद में कहा, मैंने एक बार फू युनजिंग के स्थान पर इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू पी लिया है। अब तक यह अभी भी अंतहीन स्वाद वापस लाता है। क्या आपको उम्मीद नहीं थी कि वू जुआन वह बूढ़ा व्यक्ति वास्तव में इसे बनाना भी जानता है? ओल्ड मैन निंग जिंग जुआन, जल्दी करो, जल्दी करो, मैं जाकर स्वाद लेना चाहता हूं। निंग यिक्सियन ने पहले अमर स्मरण जेड ब्रू के महान नाम के बारे में स्पष्ट रूप से सुना था। इसी समय उनकी शराब की लत भी भड़क उठी। उसने मेहर को अलविदा कहा और जिंग जुआन के साथ अंदर चला गया। हाँ हाँ हाँ, छोटे भाई, ये यह बूढ़ा आदमी बिना निमंत्रण के आया था। तुम्हें मुझे दोष नहीं देना चाहिए। मिहिर जल्दी से हाथ जोड़कर अभिवादन करने के लिए आगे बढ़ा और मुस्कुराते हुए बोला, ओल्ड हाई यहाँ क्या कह रहा है? आप दुनिया में आम लोगों के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। मिहिर आपको दोषी ठहराने की हिम्मत कैसे कर सकता है? इसके अलावा मेरे माता पिता सिर्फ एक मेकअप शादी आयोजित कर रहे हैं। हम आपकी भव्य उपस्थिति से हमें प्रसन्न करने के लिए ओल्ड हाई को परेशान करने का साहस कैसे कर सकते हैं? क्यूई हाई ने हंसते हुए कहा, भले ही मैं थोड़ा भी व्यस्त हूं, लिटिल ब्रदर ये के माता पिता के महान कार्यक्रम में मुझे भी भागना होगा। यहाँ यह एक प्राचीन बाघ की हड्डी है जिसे मैंने कुछ साल पहले अंतहीन जंगल में हासिल किया था। इसे रखने से भी मुझे कोई खास फायदा नहीं है। तब मैं इसे तुम्हें उपहार के रूप में दूंगा। क्यूई हाई की आवाज अभी धुंधली भी नहीं हुई थी कि तभी सफेद रोशनी की एक लकीर चमकी और उसने क्यूई हाई के हाथों से बाघ की हड्डी छीन ली। यह बिल्कुल सफेद रोशनी थी। मिहिर ने भौहें सिकोड़कर कहा, श्वेत प्रकाश, असभ्य मत बनो। क्यूई हाई ने हंसते हुए कहा, हाँ हाँ, कोई चिंता नहीं, कोई चिंता नहीं। आपका यह छोटा सफेद बाघ सचमुच बहुत स्मार्ट है।
संभवतः यह बाघ की हड्डी उसके लिए बहुत उपयोगी है। क्यूई हाई ने बहुत पहले मेहर के आसपास व्हाइट लाइट देखी थी। उसे इस छोटे सफ़ेद बाघ की असाधारणता का हल्का सा एहसास हुआ। यदि ऐसा नहीं होता तो व्हाइट लाइट संभवतः अपनी वर्तमान ताकत से क्यूई हाई के हाथों से चीज़ें कैसे छीन सकती थी। हे हे, बिग ब्रदर, मैं अभी बहुत उत्तेजित हो गया था। यह बाघ की हड्डी मेरे लिए बहुत उपयोगी है। मैं आपकी ओर से इसे स्वीकार करूँगा। जैसा कि उन्होंने कहा, व्हाइट लाइट की आकृति हिल गई और सभी की नज़रों से ओझल हो गई। मेहर कुटिलता से मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। यह व्यक्ति अपने बड़ों के प्रति बहुत असभ्य था। यह देखकर कि समय लगभग सही था, मेहर ने क्यूई हाई से कहा, ओल्ड हाई, शुभ समय निकट आ रहा है। मैं बेटे के रूप में अपने माता पिता के महान आयोजन को खराब नहीं कर सकता। चलो अंदर चले। शराब के प्याले बजने लगे और शराब मुख्य हॉल में निर्बाध रूप से बहने लगी। मेहमानों को बहुत पहले ही अमर स्मरण जेड ब्रू ने पूरी तरह से मोहित कर लिया था। वो जुआन हमारी दोस्ती के आधार पर आपको बाद में मुझे इस अमर स्मृति जेड ब्रू का एक फ्लास्क देना होगा। ओह, नहीं, दस कुप्पी। वो जुआन की ओर से एक दिव्य ट्रैवर्सिंग क्षेत्र विशेषज्ञ ने वो जुआन के चारों ओर अपना हाथ लटकाया। वो शुआन, हमारा रिश्ता काफ़ी मज़बूत है है ना? यदि आप उसे दस फ्लास्क देंगे तो चाहे कुछ भी हो, मुझे दस से कम नहीं मिल सकता है, ठीक है। दूसरे व्यक्ति ने कहा। वो जुआन का सिर पहले ही इन साथियों द्वारा खराब कर दिया गया था जिन्होंने एहसान करने की कोशिश की थी। उसने हाथ उछालते हुए कहा, शु शु शु। क्या आप सभी सोचते हैं कि यह अमर स्मरण जेड ब्रू सड़क किनारे रखी कोई जग शराब है? आपके देने के तरीकों से, चाहे मेरे पास कितना भी हो, वह सब भी दे दिया जाएगा। आप सभी को ईमानदारी से बता रहा हूँ, यह बूढ़ा आदमी मैं केवल इन अमर स्मृति जेड ब्रू को सबके नमूने के लिए ले गया था क्योंकि आज छोटे भाई ये के माता पिता की शादी का दिन है। आज के बाद जो भी इसे चाहेगा उसे पैसे खर्च करने पड़ेंगे। जब वो जुआन ने निम्न श्रेणी का अमर स्मरण जेड ब्रू बनाया तो उसने पहले ही आज की स्थिति का अनुमान लगा लिया था। उन्होंने पहले ही मेहर के साथ इस निम्न श्रेणी के अमर स्मरण जेड ब्रू को बेचने के लिए बाज़ार में रखने के बारे में चर्चा की थी। इससे निश्चित रूप से मोटी रकम कमाई होगी। वो शुआन आज इन अमर स्मृति जेड ब्रू को ला रही थी, जो स्वाभाविक रूप से मेहर के चेहरे पर उत्साह बढ़ाने के लिए था। लेकिन यह इस अमर स्मरण जेड ब्रू को बढ़ावा देने के इरादे से भी नहीं था। जो लोग आज मुख्य हॉल में प्रवेश कर सकते थे, वे सभी वू फांग शहर के ऊपरी स्तर के लोग थे। वे या तो धनी थे या संपर्क वाले थे। जैसे ही अमर स्मरण जेड ब्रू बाज़ार में आया, केवल ये लोग ही इसे खरीद सकते थे। फू युंजिंग की अमर स्मृति जेड ब्रू में निश्चित रूप से शराब बनाने की प्रक्रिया में कुछ हिस्से छोड़ दिए गए थे। इसलिए उत्पादन उत्पादन हमेशा उच्च नहीं रहा था। यही कारण था कि फू युंजिंग ने हमेशा अपने सामान को संजोकर रखा। वो जुआन ने अपना गला साफ़ किया और साफ़ आवाज़ में कहा, आज छोटे भाई मेहर की बदौलत हर कोई इस अमर स्मृति जेड ब्रू को पी सकता है। हालाँकि इस अमर स्मृति जेड ब्रू को सड़कों से नहीं उठाया गया था। शराब बनाने में खर्च की गई सामग्री ही बहुत बड़ी रकम है। आज के बाद अगर हर कोई इस अमर स्मरण जेड ब्रू को पीना चाहता है तो आप ड्रंकन इमोर्टल रेस्तरा में जा सकते हैं।
वो जुआन के यह कहने से सभी को समझ भी आ गया। क्यों यह वो जुआन आज एक बड़ी मछली डालने के लिए लंबी लाइन लगाने आया था। लेकिन जो उपस्थित थे वे सभी सम्मानित व्यक्ति थे। वो जुआन के काम करने के तरीके के संबंध में अधिक आलोचना का कोई कारण नहीं था। इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू जैसी स्वादिष्ट विंटेज वाइन स्वाभाविक रूप से ऐसी नहीं थी जिसकी तुलना कुछ घटिया आम स्ट्रीटवेयर से की जा सके। फिर भी सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि इस अमर स्मरण जेड ब्रू का वास्तव में बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जा सकता था। वो शुआन, आपका मतलब यह है। हम सभी भविष्य में किसी भी समय ऐसी स्वादिष्ट विंटेज वाइन पी सकते हैं? वो जुआन ने मंदमंद मुस्कुराते हुए कहा, ऐसा नहीं हो सकता है। इतना पुराना काढ़ा, आवश्यक सामग्री बेहद कीमती है। यह मत देखो कि मैं आज इतना सारा सामान यहाँ कैसे ले आया। दरअसल इस बूढ़े व्यक्ति की संपत्ति का लगभग 20 परसेंट पहले ही खर्च हो चुका है। इसलिए हालाँकि ड्रंकन इमोर्टल रेस्तरां पूरे साल यह वाइन उपलब्ध कराएगा, लेकिन यह प्रतिदिन केवल 10 फ्लास्क तक ही सीमित है। पहले आओ पहले पाओ। सभी ने ठंडी सांस ली। अमर स्मरण जेड ब्रू के 20 बैरल वास्तव में वो जुआन की संपत्ति का 20 परसेंट खर्च करते हैं। एक कीमिया संप्रभु विशेषज्ञ के रूप में वो जुआन, उनकी संपत्ति निश्चित रूप से सामान्य मार्शल कलाकारों से काफी अधिक थी। उनकी संपत्ति का 20 परसेंट हिस्सा बिल्कुल बहुत बड़ी संपत्ति थी। इससे यह पता चल सकता है कि इस अमर स्मरण जेड ब्रू को बनाने का खर्च कितना भयानक था। मूल रूप से जो लोग अभी भी बड़े बड़े कौरों में इसका स्वाद ले रहे थे, वे अब अपने कप उठाना सहन नहीं कर पा रहे थे। यह शराब एक कौर पीने से एक कम थी। दरअसल वो जुआन के शब्दों में अतिशयोक्ति थी। उसने वास्तव में इस शराब को बनाने में बहुत बड़ी रकम खर्च की थी, लेकिन केवल 20 बैरल होना स्वाभाविक रूप से असंभव था। इसके अलावा सबसे महँगा खर्च यह निम्न श्रेणी का अमर स्मरण जेड ब्रू नहीं था, बल्कि यह मध्यम श्रेणी का था। मध्यम श्रेणी का अमर स्मरण जेड ब्रू निम्न श्रेणी से बिल्कुल अलग स्तर पर था। निम्न श्रेणी का अमर स्मरण जेड ब्रू जिसे वू जुआन आज यहाँ लाया था, वह इस बार बनाए गए उत्पाद का केवल आधा था। और निम्न श्रेणी के इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू के इन 40 बैरल की लागत को जोड़ने पर यह मध्यम श्रेणी का आधा भी नहीं था। मध्यम दर्जे का अमर स्मरण जेड ब्रू अभी भी पकने की प्रक्रिया में था, लेकिन आउटपुट महज एक बैरल था। इतना खर्च वू जुआन की भारी संपत्ति के साथ भी कुछ हद तक असहनीय था। हालाँकि मिहिर ने जो नुस्खा दिया, उससे वू जुआन की भविष्य की संपत्ति की भविष्यवाणी की जा सकती थी। यह मत देखो कि कैसे सभी कीमियागर बहुत अमीर थे। दरअसल उनके खर्चे भी बहुत ज्यादा थे। उनकी ताकत में वृद्धि के बाद खर्च किए गए सार क्रिस्टल और औषधीय जड़ी बूटियों में भी तेजी से वृद्धि हुई। इसलिए कोई भी बहुत अधिक पैसा होने की शिकायत नहीं करेगा। क्या दस कुप्पी बहुत कम नहीं है? वो शुआन सार क्रिस्टल कोई मुद्दा नहीं है। यह शराब मैं पहले एक बैरल आरक्षित रखूँगा। अगली बार जब यह निकले तो पहले इसे हमारे झांग परिवार को दें, ठीक है? वो फैंग शहर के झांग परिवार प्रमुख चिल्लाए। वो शुआन ने अपना सिर हिलाया और कहा, बूढ़े आदमी झांग, ऐसा नहीं है कि मैं वो शुआन कंजूस हूं। इस अमर स्मरण जेड ब्रू को बनाने की प्रक्रिया बेहद परेशानी भरी है। बड़ी आपूर्ति उपलब्ध कराने का कोई तरीका ही नहीं है। अन्यथा मैं इसे प्रतिदिन दस फ्लास्क तक भी सीमित नहीं रखूँगा। इस बूढ़े आदमी के पास वास्तव में अभी भी कुछ स्टॉक बचा हुआ है।
लेकिन यह सूची तुम्हें देने पर अन्य परिवार मुझे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। वो जुआन के यह कहने पर तुरंत ही अन्य परिवारों के लोग वहां आ गए जो क्रोधित हो गए। यह सही है। ओल्ड मैन झांग, क्या आप अकेले अमीर हैं? हमारा सूर्य परिवार अभी भी सार क्रिस्टल का यह हिस्सा खरीद सकता है। तुम्हें एक बैरल चाहिए, तुम्हारा यह पिता दस बैरल चाहता है। सिटी लॉर्ड मैनर ने अभी तक बात भी नहीं की है। आपके झांग परिवार में एक ही बार में एक बैरल निगलने की हिम्मत करने की क्या क्षमता है? मेरी राय में यह अभी भी वू जुआन की पद्धति अच्छी है। प्रतिदिन दस फ्लास्क, पहले आओ पहले पाओ। इस तरह यह हर किसी के लिए उचित है। यह दृश्य देखकर वू जुआन भी मन ही मन प्रसन्न हो गया। दरअसल निम्न श्रेणी के अमर स्मरण जेड ब्रू में वास्तव में कई परेशानी वाले पहलू नहीं थे। उन्होंने मूल रूप से बैरल दर बैरल बेचने की भी योजना बनाई थी। लेकिन जब उसने मिहिर को अपनी योजना बताई तो मिहिर ने इससे इनकार कर दिया। मिहिर का आइडिया बहुत सिंपल था। किसी वस्तु को उसकी दुर्लभता के सापेक्ष महत्व दिया जाता था। यदि इसकी आपूर्ति असीमित रूप से की जाती, जब हर कोई इसे एक टन पीता तो यह अमर स्मरण जेड ब्रू अब मूल्यवान नहीं होता। लेकिन अगर यह एक दिन में केवल दस फ्लास्क की आपूर्ति कर रहा होता तो हर कोई हर बार अपने दिल की संतुष्टि तक नहीं पी सकता। इसलिए वे सभी शराब की उन दस बोतलों को छीनने के लिए हर दिन लड़ते हुए अपना सिर फोड़ लेते थे। कुछ ही दिनों में इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू के इन दस फ्लास्कों की कीमत आसमान छू जाएगी। यह शराब आम लोग और गुट इसे पी ही नहीं सकते थे। उस समय यह पहचान और रुतबे का प्रतीक बन जाएगा। उपयुक्त समय की प्रतीक्षा करने के बाद वो जुआन ने मध्यम श्रेणी के अमर स्मरण जेड ब्रू को रोल आउट किया। इस तरह मध्यम दर्जे का अमर स्मरण जेड ब्रू सर्वोच्च स्तर का अमर ब्रू बन जाएगा। भले ही कीमत कैसे भी निर्धारित की गई हो, यह वो जुआन के निर्णय पर निर्भर होगा। मुख्य हॉल के एक कोने में फू युनजिंग उदास नजर आ रही थी। वो शुआन इस बूढ़े व्यक्ति ने अमर स्मरण जेड ब्रू के लिए अतीत में उसे प्रतिदिन तंग किया था। उन्होंने स्वयं भी बेपरवाह रूप धारण कर लिया। अंततः वो जुआन ने अपने स्थान से छह फ्लास्क प्राप्त करने से पहले बहुत बड़ी कीमत चुकाई। कौन जानता था कि पलक झपकते ही इस बूढ़े व्यक्ति ने स्वयं अमर स्मरण जेड ब्रू का निर्माण किया था। न केवल उसकी गुणवत्ता उससे कहीं बेहतर थी, बल्कि इसका वास्तव में बड़े पैमाने पर उत्पादन भी किया जा सकता था। उनकी शुरुआती चाल बीस बैरल थी। कितना बड़ा नाटक है। फू युनजिन ने पहले खुद एक कौर का नमूना लिया। स्वाद सचमुच उससे कहीं बेहतर था। इसके अलावा वह वास्तव में नहीं जानता था कि अमर स्मरण जेड ब्रू को पीने के लिए अप्रत्याशित रूप से दक्षिणी सैंडलवुड की आवश्यकता थी। आखिर इस बूढ़े व्यक्ति ने इसे कहां से सीखा? फू युनजिन अमर स्मरण जेड ब्रू का बड़े पैमाने पर उत्पादन कैसे नहीं करना चाहता? लेकिन उनकी शराब बनाने की सफलता दर बहुत कम थी और बाजार की मांग को पूरा करने का उनके पास कोई रास्ता नहीं था। आय का जो साधन उसके हाथ में आया, उसे दोनों हाथों से ऐसे ही दे दिया गया। फू युनजिन की उदासी की कल्पना की जाएगी। उसने शराब का कप उठाया और धीरे धीरे वू जुआन की ओर चल दिया। वू जुआन, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपकी यह रेसिपी कहाँ से आई? फू युनजिन ने पूछताछ की। वू जुआन ने देखा कि यह फू युनजिन था और कहा, यह नुस्खा यह स्वाभाविक रूप से एक विशेषज्ञ द्वारा सिखाया गया था। फू युनजिन, आपके यह पूछने का क्या मतलब है? अरे, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम अब भी नहीं जानते कि मेरे शब्दों का मतलब क्या है? हर कोई जानता है कि यह अमर स्मरण जेड ब्रू की विधि केवल मेरे पास है।
क्या तुम यह बहुत बेईमानी नहीं कर रहे हो? फू युंजिंग ने निर्दयी भाव से कहा। दरअसल वू जुआन और फू युंजिंग के बीच अभी भी कुछ दोस्ती थी, लेकिन यह अभी भी इतना करीब नहीं था। हालाँकि यह अभी भी इस दोस्ती के कारण था कि वो जुआन कई बार भीख मांगने के बाद फू युंजिन की शराब प्राप्त करने में सक्षम था। लेकिन वो जुआन की हरकतों ने अब फू युंजिन के हितों का उल्लंघन किया। बार बार पुनर्विचार करने के बावजूद फू युंजिन इस अपमान को सहन नहीं कर सके। यही कारण है कि वह प्रश्न पूछने के लिए आए। एक बार जब अमर स्मरण जेड ब्रू का बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जा सका तो वह ठंडी, कठोर नकदी थी। प्रत्येक बूंद अत्यंत मूल्यवान होगी। इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू बनाने के लिए फू युंजिन का खर्च भी काफी महँगा था। अपने स्वयं के अमर स्मरण जेड ब्रू को बेकार होते देखकर उसके दिल में गंभीर रूप से दम घुट गया। फू युंजिन, आज सिटी लॉर्ड मैनर के लिए बहुत खुशी का दिन है। क्या आपको परेशानी पैदा करनी चाहिए? मेरी अमर स्मृति जेड ब्रू का आपसे कोई लेना देना नहीं है। इस बिंदु पर जिन लोगों ने पहले शराब पी है, उन सभी को जागरूक होना चाहिए, है ना? वो शुआन ने ठंडे स्वर में कहा। हे हे, वास्तव में मैं इमोर्टल रिमेम्बरेंस जेड ब्रू की शराब बनाने की विधि को बेहतर बनाने पर हमेशा से शोध कर रहा हूँ और अंततः कुछ प्रगति करने में कामयाब रहा। ठीक इसी समय आपकी अमर स्मृति जेड ब्रू वास्तव में प्रकट हुई। क्या ऐसी कोई संयोगात्मक बात है? पहले आप लगभग आधे साल या उसके आसपास मेरे घर पर थे, लेकिन इन अमर स्मरण जेड ब्रू को बनाने का यह अच्छा समय है, फू युंजिंग ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा। इन शब्दों का अर्थ पहले से ही बहुत स्पष्ट था। ऐसा था कि वू जुआन ने अपने विकास के परिणामों पर एक नजर डाली और अमर स्मरण जेड ब्रू को स्वयं बनाया। हालाँकि फू युंजिंग अपने दांतों से झूठ बोल रहा था, तर्क अचूक था, जिससे कई लोग वू जुआन की ओर संदेह की दृष्टि से देखने लगे। एक बार इस तरह की बात की पुष्टि हो जाने के बाद वू जुआन के पास वू फैंग शहर में पैर जमाने के लिए कोई चेहरा नहीं रह जाएगा। लेकिन वू जुआन को धोखा देना इतना आसान कैसे हो सकता है? उन्होंने ठंडी मुस्कान के साथ कहा, ऐसा नहीं है कि आप मुझे बदनाम नहीं कर सकते, लेकिन आपको सबूत तो सामने लाने ही होंगे, है ना? आपकी अमर स्मृति जेड ब्रू स्पष्ट रूप से मेरी जितनी अच्छी नहीं है। इस बिंदु पर जब तक कोई अपनी शराब को जानता है, वह शायद इसे पहचान सकता है, है ना? सब बिना मतलब की बातें करते हैं, क्या ऐसा कहने से तुम्हें अपने दांत गिरने का डर नहीं लगता? फू युंजिंग ने फीकी मुस्कान के साथ कहा, ओह, मेरे पास सबूत नहीं है। मैं बस बहुत उत्सुक हूँ। शहर में हर कोई जानता है कि मेरा नुस्खा अंथीन जंगल से प्राप्त किया गया था। पूरे वो फैंग शहर में बस यही एक प्रति। तब आपको अपना नुस्खा कहाँ से मिला? एक विशेषज्ञ? हुर हुर, ऐसे शब्द केवल छोटे बच्चों को ही मूर्ख बना सकते हैं, है ना? किसी को यह स्वीकार करना होगा कि यह फू युंजिंग एक वाक्पटु जीभ के साथ पैदा हुआ था। उनकी बातें सुनकर कई लोगों को वू जुआन के प्रति और भी संदेह हो गया। फॉर्मूले चुराने जैसी इस तरह की चीज को अत्यधिक अवमानना की दृष्टि से देखा जाता था। इस बात की तो बात ही छोड़ दें कि इसे मूल मालिक ने मौके पर ही उजागर कर दिया था। हाँ, मैंने वास्तव में इस बारे में नहीं सोचा था। वू जुआन का नुस्खा वास्तव में फू युंजिंग से चुराया नहीं गया होगा, है ना? यह नुस्खा फू युंजिंग ने हमेशा इसे एक खजाने के रूप में रखा है। लोगों के लिए जानना असंभव है।
जब तक यह वास्तव में वैसा नहीं है जैसा कि फू युंजिंग ने कहा था, वू जुआन ने इसे तब चुराया जब वह ध्यान नहीं दे रहा था। चीजें चुरा ली, बस पीने के लिए कुछ बोतलें चुपचाप पीकर संतुष्ट हो जाओ। वास्तव में इसे बेचने के लिए बाहर ले जाना क्या यह अपमानजनक नहीं है? कुछ लोगों की फुसफुसाहट सुनकर वू जुआन का चेहरा उदास हो गया। गपशप होने का डर। वह पैसे कमाने के लिए अमर स्मरण जेड ब्रू को बाहर लाने पर पूरे दिल से ध्यान केंद्रित कर रहा था, लेकिन यह भूल गया कि फू युंजिंग एक झूठा जवाबी आरोप लगाएगा। हालांकि आज के मामले के बाद वू जुआन को फू युंजिंग की एक नई समझ भी माना जा सकता है, लेकिन फू युंजिंग ने इसे ऐसे कहा जैसे यह सच हो। इससे अधिकांश लोगों का संदेह पहले से ही पैदा हो गया था। उसे कैसे समझाना चाहिए? क्या ऐसा हो सकता है कि उन्हें सूत्रों की तुलना उनसे करनी पड़े? इस तरह क्या नुस्खा का खुलासा नहीं किया जाएगा? वह मिहिर को कैसे समझाए? जैसे ही वो जुआन एक कठिन दुविधा में फंसी, मिहिर और क्यूई हाई ने मुख्य हॉल में प्रवेश किया। यह सूत्र उसे इस बूढ़े व्यक्ति ने दिया था। आपको क्या शिकायत है? क्यूई हाई ने थोड़ी धीमी आवाज में कहा। दरअसल उन्हें मुख्य हॉल में प्रवेश किए काफी समय हो चुका था। मिहिर ने ध्वनि प्रसारण के माध्यम से घटना का संक्षेप में वर्णन किया और उसे न्याय को बनाए रखने के लिए आगे आने के लिए आमंत्रित किया। क्यूई हाई को ज्यादा झिझक नहीं हुई और सीधे सहमत हो गए। इस बिजनेस में भी मिहिर ने पचास फीसदी हिस्सेदारी पर कब्जा कर लिया। फू युंजिंग द्वारा यहां परेशानी पैदा करना सीधे तौर पर उसके व्यवसाय को खराब कर रहा था। मिहिर इससे कैसे आंखें मूंद सकता था? हालांकि मिहिर इस समय बहुत अमीर था, एक कीमियागर होने के नाते वह इस चीज के सार क्रिस्टल के महत्व को गहराई से जानता था। उनके पिछले जीवन में यदि मेडिसिन किंग हॉल नहीं होता तो इस विशाल टाइटन का समर्थन नहीं होता। भले ही उनकी प्रतिभा कितनी भी ऊंची क्यों न हो, उनके पास उस स्तर तक पहुंचने का कोई रास्ता नहीं होता। अल्केमिस्ट एक ऐसा व्यवसाय था जिसमें पैसा खर्च होता था। एक प्रकार की औषधीय गोली को परिष्कृत करने की चाहत में अनगिनत औषधीय जड़ी बूटियों को बर्बाद करने के लिए परिष्कृत करना पड़ा। औषधीय जड़ी बूटी की रैंक जितनी ऊंची होगी, खर्च उतना ही अधिक होगा। भले ही मिहिर की औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने की सफलता दर असाधारण रूप से उच्च थी, उसकी वर्तमान खपत गति के साथ चाहे कितने भी सार क्रिस्टल हों, वे भी उपयोग के लिए अपर्याप्त थे। चाहे वह कोई भी बड़ा गुट हो, उसकी तरह खाने के लिए कैंडी जैसी औषधीय गोलियों का इलाज करना भी असंभव था। इस बात को एक तरफ रखते हुए कि कोई खर्च वहन कर सकता है या नहीं, औसत मार्शल आर्टिस्ट इतनी सारी औषधीय गोलियां निगलने की हिम्मत कैसे कर सकता है? इसके अलावा मिहिर ने जिन औषधीय गोलियों को परिष्कृत किया, उनके सभी औषधीय प्रभाव अत्यंत अत्याचारी थे। वे एंडलेस वर्ल्ड की औषधीय गोलियों से बिल्कुल अलग स्तर पर थीं। लेकिन मिहिर ने खुद आगे आने की योजना नहीं बनाई थी। सबसे पहले वह खुद को ज्यादा उजागर नहीं करना चाहता था। दूसरे, वह आखिर जवान था। हो सकता है कि उनके द्वारा कहे गए शब्द हर किसी को समझाने के लिए पर्याप्त न हो। क्यूई हाई का आगे बढ़ना स्वाभाविक रूप से सबसे उपयुक्त था। उसकी हैसियत के साथ किसने नामे एक शब्द भी कहने की हिम्मत की। दरअसल एक बार जब फू युंजिंग ने क्यूई हाई को बोलते देखा तो वह अंदर से चिंतित होने से खुद को नहीं रोक सका। उसने कभी नहीं सोचा होगा कि वो जुआन के पीछे का व्यक्ति वास्तव में क्यूई हाई था। इस बार उसने सींग के घोंसले में छेद कर दिया। आह, पता चला कि यह ओल्ड हाई की रेसिपी है। मैं अब भी उलझन में था। क्या वो जुआन की इस अमर स्मृति जेड ब्रू को हवा से बाहर निकाला जा सकता है?
बात सिर्फ इतनी है कि मुझे आश्चर्य है कि ओल्ड हाई को यह नुस्खा कहाँ से मिला। फू युनजिंग ने फिर भी हार नहीं मानी और व्यंग्यात्मक ढंग से पूछा, इतने सारे लोगों के सामने। इसके अलावा यह सिटी लॉर्ड मैनर के लिए बहुत खुशी का दिन था। उन्हें विश्वास नहीं हुआ कि क्यूई हाई ने उनके साथ कुछ भी करने की हिम्मत की। क्यूई हाई ने ठंडी नजर से कहा, क्या इस बूढ़े आदमी को अभी भी काम करते समय आपको समझाने की जरूरत है? मम्मत। फू युनजिन को तुरंत अपने ऊपर जबरदस्त दबाव महसूस हुआ, जिससे वह तब तक कुचलता रहा जब तक कि वह अपनी सांस नहीं ले सका। उसने दांत पीसकर हठपूर्वक कहा, ओल्ड हाई को स्वाभाविक रूप से मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि लोगों को बलपूर्वक दबाना जनता को समझाने के लिए अपर्याप्त है? न्याय लोगों के दिलों में निहित है। ओल्ड हाई मुझे मार सकता है, लेकिन हर किसी का मुंह बंद करना मुश्किल है। क्यूई हाई को उम्मीद नहीं थी कि इस फू युनजिंग में अभी भी कुछ रीढ़ है। उनके दबाव का सामना करते हुए वे वास्तव में जरा भी पीछे नहीं हटे। बेशक वह फू युनजिन को एक हथेली से मार सकता था, लेकिन वो जुआन पीली नदी में कूदने पर भी अपना नाम साफ नहीं कर पाएगा। फू युनजिंग की नजर इसी बिंदु पर थी, यही कारण है कि उसने इतना अडिग होने का साहस किया। आज का दिन वो रोंग के समय से अलग था। उस समय क्यूई हाई एक नेक उद्देश्य के दृष्टिकोण पर खड़ा था। दूसरों ने लोगों की हत्या के बारे में ज्यादा कुछ कहने की हिम्मत नहीं की। अब फू युनजिंग ने स्थिति को भड़का दिया। यदि क्यूई हाई ने वास्तव में उसे मार डाला तो वो जुआन साहित्यिक चोरी के लेबल का पता लगा लेगा और भविष्य में उसके पास वो फैंग शहर में पैर जमाने का कोई रास्ता नहीं होगा। एक पल के लिए क्यूई हाई आगे बढ़ने या पीछे हटने की दुविधा में रहने से खुद को रोक नहीं सका।